Hello friends, welcome to GK Prince Academy. तो आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं लेखपाल घटना चक्र के लेखपाल परीक्षा मार्गदर्शिका की सामान्य ज्ञान की बुक, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट ये बुक है। अध्ययन सामग्री एवं मॉडल प्रश्न पत्र दिए गए हैं इसमें, ठीक है। सामान्य ज्ञान के विभिन्न विषयों पर जो है परीक्षा उपयोगी तथ्यात्मक प्रस्तुति भी इसमें किया गया है, जो कि वन लाइनर टाइप का है। और जब सामान्य ज्ञान की बात करें या जनरल नॉलेज की बात करें तो जीके जीएस जो है सामान्य जब नहीं रह जाता है जब उस प्रश्न पत्र को जो है यूपी ट्रिपल एस सी आयोग द्वारा जो है निर्मित किया गया हो। पिछले वर्ष के प्रश्न पत्रों को अगर देखा जाए तो इससे यह स्पष्ट होता है कि जो है यूपी ट्रिपल एस सी ने जो है ऐसे प्रश्न पत्र में जो है कठिन प्रश्नों को डाला हुआ है जो बहुत ही मतलब कि क्या कहते हैं कि टफ रहा है। तो साथ ही कुछ ऐसे अध्यायों को भी इसमें जोड़ा गया है जिसके सामान्यतः प्रश्न नहीं पूछे जाते। तो इस तरीके से परीक्षा की प्रवृत्ति को देखते हुए जो है परीक्षार्थियों के लिए आवश्यक हो जाता है कि सामान्य ज्ञान का जो है गहन अध्ययन करें, डीपली अध्ययन करें इसका, ठीक है, स्टडी करें। और प्रश्न पत्र की प्रकृति के अनुरूप जो ही ये पुस्तक जो है ये सामग्री अध्ययन सामग्री ये जो है प्रस्तुत की गई है घटना चक्र के द्वारा। तो इम्पोर्टेंट बुक है और इस पुस्तक की जो है अध्ययन सामग्री वो दिसंबर 2021 में जो है जारी किया गया था यूपी ट्रिपल एस सी द्वारा। यूपी लेखपाल की मेन नए सिलेबस के अनुसार जो है और नए पैटर्न के अनुसार ये बुक बनाई गई है, उसी को ध्यान में रखकर बनाया गया। तो चलिए इस पुस्तक में डिस्कस करते हैं, देखते हैं कि क्या क्या कौन कौन से टॉपिक हैं और कौन कौन से टॉपिक इसमें लिया गया है, कहाँ कहाँ से। तो देखिए इसमें देखिए सामान्य विज्ञान लिया गया है, ठीक है, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की समसामयिक घटनाएं हैं, भारत का इतिहास है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन है, भारतीय राज्य व्यवस्था है, अर्थव्यवस्था है, भारत एवं विश्व का भूगोल एवं जनसंख्या है, कंप्यूटर के प्रारंभिक ज्ञान है, इसके बाद पांच मॉडल पेपर हैं, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट बुक है और इसमें आज के इस वीडियो में हम लोग इसकी शुरुआत कर रहे हैं अर्थव्यवस्था से, ठीक है, जो कि इम्पोर्टेंट टॉपिक है क्योंकि अर्थव्यवस्था से क्वेश्चन पूछे जाता है और ये थोड़ा टफ भी होता है जो जीके जीएस में क्वेश्चन में, ठीक है। तो इसलिए हम इसमें सबसे पहले अर्थव्यवस्था को देखेंगे, डिस्कस करेंगे, जानेंगे किस तरीके से इसमें दिया गया है, क्या क्या पैटर्न दिया गया है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दें जिससे कि नया वीडियो अपलोड हो तो आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। और दोस्त जो अपने जो है इस वीडियो को जो है अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अर्थव्यवस्था।
और अर्थव्यवस्था के टॉपिक में हम देखेंगे भारतीय अर्थव्यवस्था, जो कि है उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ इक्यानवे तक भारतीय अर्थव्यवस्था को इसमें एक टॉपिक वाइज या बिंदुवार हम देखने जा रहे हैं, ठीक है। और इसमें जो है <clears throat> स्वतंत्रता के पश्चात यानी उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा भारत देश आज़ाद हुआ, तो स्वतंत्रता के पश्चात अगर हम देखें तो प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा कब किया गया था, तो ये किया गया था 6 अप्रैल 1948 को। इंपॉर्टेंट है ये क्योंकि ये पूछा गया है बुक क्वेश्चन, ठीक है, कि प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा कब हुई थी, तो 6 अप्रैल 1948 को किया गया था। अब दूसरी औद्योगिक नीति की घोषणा की बात करें तो वो 30 अप्रैल 1956 को किया गया था, यानी कि 8 साल बाद जो है 30 अप्रैल 1956 को दूसरी औद्योगिक नीति की घोषणा भारत सरकार द्वारा किया गया। इसके बाद भारत का सबसे बड़ा अगर वस्त्र उद्योग केंद्र की बात करें तो वो मुंबई है, ठीक है, जो कि महाराष्ट्र में है। तो मुंबई जो है भारत का सबसे बड़ा वस्त्र उद्योग केंद्र है। और इस तरीके से इंपॉर्टेंट है, रासायनिक उर्वरक उर्वरक की दृष्टि से जो है भारत आत्मनिर्भर नहीं है, यानी कि भारत जो है रासायनिक उर्वरक बाहर से मंगवाता है, ठीक है। आत्मनिर्भर यानी कि अगर भारत में जो बना उत्पादन हो, ठीक है, उसका निर्माण हो तो उसे आत्मनिर्भर कहेंगे। तो आत्मनिर्भर उर्वरक की दृष्टि से जो है भारत नहीं है। अब देखते हैं इसमें कुछ पर्ल फिशिंग वस्तुएं हैं, तो ये जो है किस स्थल से संबंधित है, तूतीकोरिन से संबंधित है, ठीक है। ऑटोमोबाइल्स जो है ये पुणे हब है। पोत निर्माण जो है मोरमू गांव में होता है और इंजीनियरिंग का सामान जो है पिंजौर में प्राप्त होता है। द्वितीय पंचवर्षीय पंचवर्षीय योजना की बात करें तो भिलाई इस्पात केंद्र को जो है तत्कालीन सोवियत संघ यानी कि आज के डेट में उसे रूस कहते हैं, यूएसएसआर के सहयोग से जो है स्थापित किया गया था। यानी क्वेश्चन इसमें बनता है कि भिलाई इस्पात संयंत्र जो है किस पंचवर्षीय योजना में स्थापना हुई थी, तो यह द्वितीय पंचवर्षीय योजना में स्थापना हुआ था। और ये किस देश के सहयोग से किया गया था, तो ये भी याद रखना है, सोवियत संघ के सहयोग से हुआ था, ठीक है। और दूसरे पंचवर्षीय दूसरी पंचवर्षीय योजना में ही दुर्गापुर इस्पात कारखाना का भी स्थापना किया गया था, जो कि पश्चिम बंगाल में स्थित है और यह ब्रिटेन के सहयोग से किया गया था, ठीक है। तो <clears throat> दुर्गापुर इस्पात कारखाना जो है ब्रिटेन के सहयोग से, भिलाई इस्पात कारखाना जो है सोवियत संघ के सहयोग से, और तीसरा है Rourkela steel plant. Rourkela steel plant जो कि उड़ीसा में पड़ता है और ये जो है जर्मनी के सहयोग से स्थापित किया गया था। तो इसमें आपको तीनों जो है याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है। तो ये भिलाई इस्पात संयंत्र जो है सोवियत संघ से संबंधित है, दुर्गापुर इस्पात कारखाना ब्रिटेन के सहयोग से, राउरकेला स्टील प्लांट जो है जर्मनी के सहयोग से। चलिए अगला पॉइंट देखते हैं। तो भिलाई संयंत्र इस्पात संयंत्र जो है यह छत्तीसगढ़ के दुर्ग जिले में स्थित है, ठीक है। भारतीय हीरा संस्थान जो है आईडीआई सूरत में स्थापित किया गया था, किया गया है, ठीक है। भारतीय हीरा संस्थान जो है सूरत में स्थित है। भारत संचार निगम लिमिटेड यानी कि इसको हम आम बोलचाल की भाषा में बीएसएनएल कहते हैं और इसकी स्थापना वर्ष 2000 में हुआ था, ठीक है। इसके बाद कुछ वस्तुएं हैं और उससे संबंधित प्रसिद्ध स्थान है। तो उर्वरक का उत्पादन जो है वो आंवला यानी कि बरेली जिला के आंवला में होता है, ठीक है। रबर का उत्पादन जो है मोदीनगर यानी कि मेरठ के मोदीनगर में होता है। पॉलीफाइबर का उत्पादन जो है प्रसिद्ध स्थान जो एक बात करें तो बाराबंकी में होता है। इसके बाद विस्फोटक कारखाना जो है कानपुर में स्थित है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हो गई। अब आगे हम देखते हैं सूरत के निकट जो हजीरा में स्थित क्रिभको का हजीरा उर्वरक संयंत्र जो है प्राकृतिक गैस पर आधारित है। यानी कि क्रिभको अगर बात करें तो ये कहाँ पर स्थित है, तो सूरत के निकट हजीरा स्थित है, कुछ शहर है, तो वहाँ पे जो है क्रिभको कंपनी स्थित है और ये हजीरा उर्वरक संयंत्र है जो कि ये प्राकृतिक गैस पर आधारित होता है, ठीक है। भारत जो है एशिया का पहला देश है जिसने कांडला में एशिया का पहला निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र जो है वर्ष 1965 में स्थापित किया गया था, ठीक है। इसके बाद भारत में सबसे महत्वपूर्ण लघु स्तर उद्योग की बात करें तो वो कौन सा है, वो हथकरघा उद्योग है। श्रम गहन उद्योग वह उद्योग होते हैं जिनमें जो है श्रम मूल्य का महत्व पूंजी मूल्य की तुलना में जो है अधिक होता है, ठीक है। भारतीय अर्थव्यवस्था में कपड़ा उद्योग का कृषि के बाद जो है दूसरा स्थान है, यानी कि पहले स्थान पर कपड़ा उद्योग है, दूसरे स्थान पर सॉरी पहले स्थान पर जो है कृषि के कृषि है और दूसरे स्थान पर जो है कपड़ा उद्योग है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसके बाद यह जो है भारत का सबसे भारत का सबसे प्राचीन उद्योग होने के साथ साथ ही ये सबसे बड़ा संगठित और जो है व्यापक उद्योग है। कपड़ा उद्योग जो है देश में कृषि के बाद रोजगार प्रदान करने वाला भी दूसरा सबसे बड़ा क्षेत्र है, ठीक है, यानी कि कृषि के कृषि में सबसे ज़्यादा रोजगार रोजगारित है, इसके बाद कपड़ा उद्योग जो है रोजगार प्रदान करता है। जूट के सामान का केंद्र की बात करें तो पश्चिम बंगाल का टीटागढ़ तथा रेशम वस्त्र के उत्पादन का केंद्र की बात करें तो वह कर्नाटक राज्य का बंगलुरु है, ठीक है। इसके बाद ऊनी वस्त्र मिल जो है ऊन उद्योग का लगभग 40 परसेंट पंजाब में है और पंजाब में अधिकांश ऊनी वस्त्र जो है मिले कहाँ पर हैं तो अमृतसर, गुरदासपुर और लुधियाना में स्थित है। उत्तर प्रदेश में स्थित भदोही जिला जो है कालीन उत्पादन का एक प्रमुख केंद्र है। भारत में प्रथम उद्योग विकास हुआ और वह जो है कुटीर उद्योग ही था, ठीक है। तो ये वन लाइनर टाइप का, इसमें आप लोग इसको देखते जाइए, पढ़ते जाइए। अखबारी कागज का उत्पादन के लिए जो है Bharat national news print and paper mills limited Nepanagar प्रसिद्ध है, ठीक है, जो कि मध्य प्रदेश में है। और एक बात आप लोग जान ले, हम लोग जान लेते हैं जो कि घटना चक्र का जो है ग्रामीण परिवेश ग्रामीण प्रवेश की जो बुक आई थी उसका पूरा बुक हो चुका है, उसका मैं लिस्ट चैनल पेज पर जाकर आप उसको प्लेलिस्ट पर देख सकते हैं, ठीक है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और यूथ पब्लिकेशन की जो ग्रामीण ग्रामीण प्रवेश की बुक है उसका भी मैंने विमोचन कर दिया है, जो कि उसका प्लेलिस्ट बना दिया, तो आप लोग चैनल पेज पर जाकर प्लेलिस्ट के माध्यम से जो है ये बुक पूरी पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक है। तो आप जाएंगे चैनल के प्लेलिस्ट पर तो आपको बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर मिल जाएंगी जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे कि हिस्ट्री का जो है घटना चक्र की बुक है, साइंस की घटना चक्र की बुक है, ठीक है, जो चित्रात्मक प्रस्तुति वाली आई थी।
और पर्यावरण की चित्रात्मक प्रस्तुति है, भूगोल की पर्यावरण, भूगोल की जो है चित्रात्मक प्रस्तुति है घटना चक्र वाली, तो सारे सारे मैंने डिस्कशन किए हुए हैं और जो कि बहुत इंपॉर्टेंट बुक है आपके एग्जाम्स के लिए, तो आप उसको देख सकते हैं और साथ में उसको समझ सकते हैं और दोस्तों में अपने शेयर भी कर सकते हैं। चलिए आगे हम देखते हैं। देवास करेंसी नोट जो है की छपाई के लिए प्रसिद्ध है। देवास किसके लिए प्रसिद्ध है? तो करेंसी नोट की छपाई के लिए फेमस है, ठीक है। एच ए एल यानी कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, इसको हाल कहा जाता है और ये जो है वायुयानों के उपकरण का उत्पादन करती है। नेशनल एल्युमिनियम कंपनी लिमिटेड यानी कि इसको शॉर्ट फॉर्म में नालको कहते हैं और ये उन्नीस सौ इक्यानवे सॉरी इक्यासी में जो है स्थापना इसका किया गया था और यह खान मंत्रालय के जो अधीन एक नवरत्न लोक उद्यम कंपनी है, ठीक है। अब आगे हम बात करते हैं आयोग, योजना आयोग तथा पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में। तो सबसे प्रथम हम देखेंगे योजना आयोग। योजना आयोग की बात करें तो इसका गठन जो है नियोगी समिति की अनुशंसा पर किया गया था और कब किया गया था? पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास को मंत्रिमंडलीय प्रस्ताव प्रस्ताव के द्वारा, ठीक है। और इसके बाद ये एक गैर संवैधानिक संस्था थी और इसके जो है अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते थे। आगे इसके एक सलाहकारी निकाय थी, ठीक है। योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष की बात करें तो जवाहरलाल नेहरू थे, जो कि भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे, ठीक है। और इसके प्रथम उपाध्यक्ष की बात करें तो गुलजारी लाल नंदा थे। इसके बाद भारतीय आर्थिक नियोजन के उद्देश्य की बात कर लेते हैं। तो देखिए, इसका उद्देश्य था आर्थिक विकास को बढ़ावा देना, सामाजिक न्याय की स्थापना, पूर्ण रोजगार की प्राप्ति, गरीबी निवारण एवं रोजगार अवसरों का सृजन, आत्मनिर्भरता की प्राप्ति, निवेश एवं पूंजी निर्माण, आय वितरण में समानता एवं क्षेत्रीय विषमता में कमी और समावेशी समृद्धि एवं धारणीय विकास, ये सारे जो है इसके उद्देश्य थे आर्थिक नियोजन के। अब बात करेंगे पहली पंचवर्षीय योजना के बारे में, ठीक है। तो देखिए, पहली पंचवर्षीय योजना की बात करें, वन लाइनर टाइप का देख लेंगे जो जो इसमें महत्वपूर्ण होगा। तो इसकी वर्ष की बात करते हैं तो उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर उन्नीस सौ छप्पन थी। इसको क्या कहा गया? हेरोल्ड डोमल मॉडल, डोमर मॉडल भी कहा जाता है, ठीक है। दूसरी पंचवर्षीय योजना जो कि उन्नीस सौ छप्पन से लेकर उन्नीस सौ इकसठ तक चली और ये जो है नेहरू महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी, ठीक है। दूसरी पंचवर्षीय योजना में भारी उद्योगों पर बल दिया गया। दूसरी पंचवर्षीय योजना में जो है भिलाई इस्पात कारखाना, ठीक है, ये राउरकेला, ठीक है, ये सारी जो है स्थापना किया गया था कहाँ? दूसरी पंचवर्षीय योजना के तहत। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको ध्यान में रखिएगा क्योंकि क्वेश्चन ऐसे ही बनते हैं सीधे सीधे। <clears throat> आगे हम बात करते हैं तीसरी पंचवर्षीय योजना की, जो कि उन्नीस सौ इकसठ से लेकर उन्नीस सौ छियासठ तक चली, ठीक है। उन्नीस सौ इकसठ से लेकर उन्नीस सौ छियासठ तक जो है तीसरी पंचवर्षीय योजना का काल रहा। अब इसमें जो है आत्मनिर्भरता एवं स्वतः स्फूर्तिवान पर जो है ज़्यादा बल दिया गया था, ठीक है। आत्मनिर्भरता और स्वतः स्फूर्तिवान, इसमें पूछा जा सकता है कि किस पंचवर्षीय योजना में आत्मनिर्भरता पर जो है ज़्यादा बल दिया गया, तो वो थी तीसरी पंचवर्षीय योजना जो कि उन्नीस सौ इकसठ से लेकर उन्नीस सौ छियासठ तक चली।
आगे देखते हैं तो उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ उनहत्तर के काल को जो है योजना अवकाश यानी कि प्लान हॉलीडे की संज्ञा दी गई। इस बीच ये पंचवर्षीय योजना नहीं लागू की गई, ठीक है। इसके बाद चौथी पंचवर्षीय योजना आई जो कि उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ चौहत्तर तक थी और इसका मुख्य उद्देश्य क्या था तो स्थिरता के साथ आर्थिक विकास और, और आत्मनिर्भरता इसका मेन उद्देश्य था। पांचवी पंचवर्षीय योजना की बात करें तो उन्नीस सौ चौहत्तर से लेकर उन्नीस सौ उन्यासी तक थी। इसका मुख्य उद्देश्य था गरीबी उन्मूलन के साथ आत्मनिर्भरता, यानी गरीबी मिटाना किस पंचवर्षीय योजना के तहत आया तो यह प्रथम पांचवी पंचवर्षीय योजना के तहत आया था। पांचवी पंचवर्षीय योजना में उन्नीस सौ अठहत्तर से उन्नीस सौ उन्यासी तक जो है विदेशी सहायता को घटाकर शून्य कर देने का भी लक्ष्य रखा गया था। पांचवी पंचवर्षीय योजना के समय जो है एक वर्ष पूर्व वर्ष उन्नीस सौ अठहत्तर में ही इसे समाप्त कर दिया गया था। और बारहवीं पंचवर्षीय योजना जो है दो हज़ार बारह से दो हज़ार सत्रह का केंद्र बिंदु क्या है तो वो है तीव्र, धारणीय और अधिक समावेशी विकास। इसके बाद बारहवीं पंचवर्षीय योजना मुख्य निर्धारित लक्ष्य क्या थे तो जीडीपी दर जो है आठ परसेंट, कृषि क्षेत्र की वृद्धि दर चार परसेंट इसका मुख्य लक्ष्य था बारहवीं पंचवर्षीय योजना का। केंद्रीय मंत्रिमंडल के एक संकल्प के माध्यम से नीति आयोग का गठन जो है एक जनवरी 2015 को हुआ था। नीति के फुल फॉर्म की बात करें तो इसका फुल फॉर्म बनता है national institution for transforming India, ठीक है, अर्थात राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान। नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है तो वो प्रधानमंत्री होता है। वर्तमान में नीति आयोग के वाइस चेयरमैन कौन है तो डॉक्टर राजीव कुमार जी हैं। इसके बाद पंचवर्षीय योजना के विकास की उपलब्धि की बात करते हैं तो प्रतिशत इधर दिया गया है वास्तविक उपलब्धि और इसके बाद लक्ष्य क्या रखा गया था तो देखिए ये देख लेते हैं। पहली पंचवर्षीय योजना का लक्ष्य था दो दशमलव एक परसेंट और इसमें मिला उपलब्धि कितना तो वो था तीन दशमलव सिक्स परसेंट मिला। दूसरी पंचवर्षीय योजना का लक्ष्य था चार दशमलव पाँच परसेंट और इसमें उपलब्धि मिली चार दशमलव तीन परसेंट। तीसरी पंचवर्षीय योजना का लक्ष्य था पाँच दशमलव छः परसेंट और इसमें उपलब्धि मिली दो दशमलव आठ परसेंट। चौथी पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था, लक्ष्य था पाँच दशमलव सात परसेंट, इसमें मिली तीन दशमलव तीन परसेंट। पांचवी पंचवर्षीय योजना में चार दशमलव चार परसेंट लक्ष्य था और चार दशमलव इसमें आठ परसेंट जो है लक्ष्य मिला, उपलब्धि मिली। इसके बाद छठी पंचवर्षीय योजना की बात करें तो ये पाँच दशमलव दो लक्ष्य रखा गया था और इसमें उपलब्धि प्राप्त हुई पाँच दशमलव सात परसेंट। सातवीं योजना की बात करें तो इसमें पाँच परसेंट रखा गया था लक्ष्य और इसमें उपलब्धि मिली छः परसेंट। आठवीं योजना की बात करें तो इसमें पाँच दशमलव छः परसेंट रखा गया, इसमें छः दशमलव आठ परसेंट की उपलब्धि प्राप्त हुई। इसके बाद नौवीं पंचवर्षीय योजना की बात करें तो इसमें पाँच दशमलव सॉरी छः दशमलव पाँच परसेंट रखा गया और इसमें जो है पाँच दशमलव चार परसेंट की उपलब्धि प्राप्त हुई। दसवीं पंचवर्षीय योजना की बात करें तो इसमें आठ परसेंट रखा गया इसमें छः सात दशमलव छः परसेंट प्राप्त हुआ। ग्यारहवीं योजना की बात करें तो नौ परसेंट रखा गया था, इसमें आठ परसेंट जो है प्राप्त हुआ। तो इस तरीके से थी ये योजना आयोग।
सॉरी पंचवर्षीय योजना। टिप्पणी में देख लेते हैं तो पहली तीन योजनाओं के लक्ष्य जो है राष्ट्रीय आय के संदर्भ में निर्धारित किए गए थे। चौथी योजना का लक्ष्य जो है शुद्ध घरेलू उत्पाद के संदर्भ में था। इसके बाद सभी की योजनाओं में यह सकल घरेलू उत्पाद के संदर्भ में रहा है। अब नीति आयोग देख लेते हैं। इस समय जो नीति आयोग ही लागू है। राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान यानी कि नीति आयोग की स्थापना भी मंत्रिमंडलीय संकल्प द्वारा 1 जनवरी 2015 को की गई। नीति आयोग सहकारी संघवाद के सिद्धांत का परिपालन करते हुए भारत सरकार को जो है नीतिगत मुद्दों पर सलाह देने हेतु एक थिंक टैंक ये है, ठीक है। अब नीति आयोग को उसके पूर्ववर्ती संस्था जो थी योजना आयोग, उसी के जगह पर जो है अधिक समावेशी, बाजारोन्मुख और दक्ष संस्था माना जा रहा है, ठीक है। आगे हम बात करें इसके उद्देश्य क्या है नीति आयोग के, तो ये राष्ट्रीय उद्देश्यों की दृष्टि में रखते हुए राज्यों की सक्रिय भागीदारी के साथ राष्ट्रीय विकास प्राथमिकताओं, क्षेत्रों और रणनीतियों का जो है एक साझा दृष्टिकोण विकसित करना इसका उद्देश्य रहा है। दूसरा मुख्य उद्देश्य था संरचनात्मक सहयोग पहल के माध्यम से सहयोगात्मक संघवाद को बढ़ावा देना। तीसरा उद्देश्य था ग्राम स्तर पर जो है विश्वसनीय योजना तैयार करने हेतु तंत्र विकसित करना और इसे सरकार के उचित स्तर तक पहुंचाना। इसके बाद चौथी इस चौथा उद्देश्य है इसका आर्थिक रणनीति नीति में राष्ट्रीय सुरक्षा हितों के सम्मिलन को जो है सुनिश्चित करना। इसके बाद पांचवें उद्देश्य था इसका समाज के उन वर्गों पर विशेष ध्यान देना जिन तक आर्थिक प्रगति से समुचित रूप से लाभान्वित न हो पाने का जोखिम हो। इसके बाद छठी पंचवर्षीय छठी इसका उद्देश्य था रणनीतिक दीर्घावधिक नीति कार्यक्रमों का ढांचा तैयार करना, पहल करना और उनकी प्रगति तथा क्षमता की निगरानी करना। सातवें उद्देश्य है इसका महत्वपूर्ण हितधारक समान विचारधारा वाले राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय थिंक टैंकों के साथ साथ शैक्षिक और नीति अनुसंधान संस्थानों के बीच जो है परामर्श और भागीदारी को प्रोत्साहन देना। आठवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य है इसका राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय विशेषज्ञ पेशेवरों तथा अन्य साझेदारी सहयोगों के माध्यम से ज्ञान, नवाचार और उद्यमशीलता समर्थक प्रणाली का विकास करना। नौवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य रहा है विकास के एजेंडे में गति लाने के क्रम में अंतर क्षेत्रीय और अंतर विभागीय मुद्दों के समाधान हेतु मंच प्रदान करना। नवा उद्देश्य है इसका कार्यक्रम और नीतियों के क्रियान्वयन हेतु प्रौद्योगिकी उन्नयन और क्षमता निर्माण पर जोर देना। इसके बाद इसमें ग्यारहवां आता है अत्याधुनिक संसाधन केंद्र बनाना, जो सुशासन, सतत एवं न्याय संगत विकास की सर्वश्रेष्ठ कार्यप्रणाली पर अनुसंधान करे तथा हितधारकों में उसका प्रचार करे। बारहवीं की बात करते हैं इसका उद्देश्य तो आवश्यक संसाधनों की महत्व पहचान करने के साथ साथ कार्यक्रमों के पहलों और कार्यान्वयन का सक्रिय मूल्यांकन एवं निगरानी करना। राष्ट्रीय विकास एजेंडा और उपयुक्त उद्देश्यों की पूर्ति के लिए अन्य आवश्यक गतिविधियों को संपादित करना इसका और एक उद्देश्य रहा है। <clears throat> नीति आयोग के गठन की बात करते हैं तो 1 जनवरी 2015 के संकल्प तथा 16 फरवरी 2015 के संशोधन द्वारा नीति आयोग के गठन की व्यवस्था इस प्रकार है, जिसमें भारत के प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष होंगे और इसके शासी परिषद में सभी राज्यों एवं विधानमंडलों के युक्त संघ राज्य क्षेत्रों के मुख्यमंत्री तथा अन्य संघ राज्य क्षेत्रों के उपराज्यपाल होंगे। विशिष्ट मुद्दों और ऐसे आकस्मिक मामले जिनका संबंध एक से अधिक राज्य का क्षेत्र से हो को देखने के लिए क्षेत्रीय परिषदों का गठन किया जाएगा और ये विशिष्ट कार्यकाल के लिए गठित होंगी। उस क्षेत्र के सभी राज्यों के मुख्यमंत्री तथा केंद्र शासित प्रदेश के उपराज्यपाल इसके सदस्य होंगे। नीति आयोग के अध्यक्ष या उनकी नामित प्रतिनिधि इसके अध्यक्ष होंगे। आयोग में प्रधानमंत्री द्वारा संबंधित क्षेत्र का ज्ञान रखने वाले दक्ष विशेषज्ञ कार्यकर कार्यरत व्यक्ति विशेष आमंत्रित सदस्य के रूप में नामित किए जाएंगे। पूर्णकालिक संगठनात्मक ढांचे में अध्यक्ष प्रधानमंत्री के अलावा निम्न और भी होते हैं, जैसे कि उपाध्यक्ष जो कि प्रधानमंत्री द्वारा नियुक्त किया जाता है, पूर्णकालिक सदस्य होते हैं, अंशकालिक सदस्य जिसमें अग्रणी विद्यालय, शोध संस्थान तथा अन्य संबद्ध संस्थानों से अधिकतम दो पदेन सदस्य चुने जाएंगे। अंशकालिक सदस्यों के नियुक्ति चक्रीय आधार पर होगी। पदेन सदस्य होते हैं जिसमें अधिक चार सदस्य जिनका मनोनयन केंद्रीय मंत्रिपरिषद में से प्रधानमंत्री द्वारा किया जाता है। मुख्य कार्यकारी अधिकारी होते हैं जो भारत सरकार के सचिव स्तर के अधिकारी जिसकी नियुक्ति एक निश्चित कार्यकाल के लिए प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है। आवश्यकता के अनुसार सचिवालय भी इसमें होता है। अब वर्तमान में देख लेते हैं नीति आयोग की संरचना किस प्रकार है। तो अध्यक्ष हैं श्री नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री जी, इसके बाद उपाध्यक्ष हैं डॉक्टर राजीव कुमार, मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं श्री अमिताभ कांत, पूर्णकालिक सदस्यों में जो है श्री वी के सारस्वत जी हैं, professor Ramesh Chandra, professor V K Paul ji हैं। इसके बाद राष्ट्रीय विकास परिषद की बात करते हैं तो योजना निर्माण में राज्यों की भूमिका को सुनिश्चित करने हेतु 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को जो है राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया था और यह भी एक संविधानात्मक निकाय है, ठीक है, संविधानात्मक जो है निकाय है, इसका अध्यक्ष जो है प्रधानमंत्री होता है। राष्ट्रीय विकास की परिषद की संरचना की बात करें तो इसमें जो है अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है, सदस्य होते हैं सभी राज्यों के मुख्यमंत्री व केंद्र शासित प्रदेशों के उपराज्यपाल अथवा मुख्यमंत्री, योजना आयोग के सभी सदस्य, केंद्रीय मंत्रिमंडल, मंत्रिपरिषद आदि इसके सदस्य होते हैं। इसका कार्य क्या क्या होता है तो यह योजना आयोग द्वारा तैयार की गई योजनाओं को अंतिम रूप देना इसका मेन कार्य होता है। राष्ट्रीय योजनाओं के संचालन का मूल्यांकन करना, राष्ट्रीय विकास को प्रभावित करने वाली नीतियों की समीक्षा करना। अब इस समय जो है कि वर्तमान में योजना आयोग की जगह जो नीति आयोग ने ले लिया है, जबकि राष्ट्रीय विकास परिषद की संरचना अभी भी पुरानी स्थिति में यथावत है, ठीक है। भारतीय संविधान में नियोजन की बात करते हैं तो भारतीय भारत में नियोजन की प्रेरणा जो है संविधान की प्रस्तावना, जिसमें आर्थिक एवं सामाजिक न्याय तथा नीति निदेशक तत्व जो कि अनुच्छेद अड़तीस, उनतालीस व छियालीस से प्राप्त होता है। आर्थिक एवं सामाजिक नियोजन का उल्लेख जो है सातवीं अनुसूची के समवर्ती सूची की प्रविष्टि बीस में मिलता है। इसके बाद अब हम बात करेंगे मिश्रित अर्थव्यवस्था का विकास, निजी एवं सार्वजनिक क्षेत्र, जिसमें इसी को दोनों को मिलाकर मिश्रित अर्थव्यवस्था कहा जाता है। तो उत्पादन के आधार पर अगर अर्थव्यवस्था की बात करें तो पहला पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, दूसरा आता है राज अर्थव्यवस्था, तीसरा है मिश्रित अर्थव्यवस्था। तो अपने भारत में जो प्रणाली अपनाई गई वो मिश्रित अर्थव्यवस्था है। एडम स्मिथ की पुस्तक जो है प्रसिद्ध पुस्तक है the wealth of nation, जो कि बहुत बार एग्जाम में पूछा गया, इंपॉर्टेंट है। इसका प्रकाशन हुआ था सत्रह सौ छिहत्तर में। मिश्रित अर्थव्यवस्था की धारणा जो है को प्रतिपादित करने का श्रेय जॉन मेनार्ड कीन्स को जाता है। प्राथमिक क्षेत्र के तहत जो है कृषि व संबद्ध क्षेत्र आते हैं, यानी कि प्राथमिक क्षेत्र में कृषि से संबंधित क्षेत्र आते हैं। द्वितीय क्षेत्र में जो विनिर्माण एवं निर्माण की गतिविधियों को सम्मिलित किया जाता है और तृतीय क्षेत्र में जो है बैंकिंग, बीमा, शिक्षा, चिकित्सा, पर्यटन इत्यादि सेवाओं को जो है सम्मिलित किया जाता है और इस क्षेत्र को सेवा क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता है। यानी कि तीसरा क्षेत्र जो होता है उसे सेवा क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। उसमें जो है बैंकिंग, बीमा, शिक्षा, चिकित्सा, पर्यटन आदि सेवाएं होती हैं। इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। इसके बाद ऐसी अर्थव्यवस्था जिसमें निजी एवं सार्वजनिक दोनों क्षेत्र विद्यमान हों उन्हें मिश्रित अर्थव्यवस्था कहते हैं और भारतीय अर्थव्यवस्था एक मिश्रित अर्थव्यवस्था है जिस, ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। आगे हम बात करते हैं हरित क्रांतियों के बारे में। तो हरित क्रांति की <clears throat> बात करें तो भारत में हरित क्रांति के में जो है कृषि उत्पादन एवं उत्पादकता में जो है तीव्र वृद्धि लाकर भारत को खाद्यान्न क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने हेतु अनेक कार्यक्रमों का एक समुच्चय था। और ये जो है संयुक्त राज्य अमेरिका के एक वैज्ञानिक थे नॉर्मन बोरलॉग, जिन्होंने बीजों पर जो है अनुसंधान करके अधिक उत्पादकता वाले बीजों यानी कि हाइब्रिड बीजों को जो है खोज किया, ठीक है। इसके बाद इन <clears throat> बीजों को उचित सुविधा सुविधाएं एवं संरक्षण मिलने पर इनके काफ़ी अधिक मात्रा में जो है उत्पादन प्राप्त किया जा सकता था। इसी कारण बोरलॉग को जो है हरित क्रांति का जनक माना जाता है पूरे विश्व में, ठीक है। लेकिन भारत में हरित क्रांति के जनक कौन माने जाते हैं तो वह है M S Swaminathan, doctor M S Swaminathan, जिसको भारत में जो है हरित क्रांति का जनक माना जाता है। इन्होंने जो है मैक्सिको की पद्धति को भारत में भी अपनाने पर बल दिया तथा भारतीय कृषि को आत्मनिर्भर बनाने में जो है नींव रखी। हरित क्रांति का एक पैकेज कार्यक्रम था जिसके अंतर्गत उच्च उत्पादकता वाले बीजों यानी कि एच वाई बी को उर्वरक एवं सिंचाई के माध्यम से पोषण दिया गया था और कीटनाशकों के माध्यम से जो है इसे संरक्षित किया गया था। इसके अतिरिक्त जो है कृषि को आधुनिक और वैज्ञानिक बनाने हेतु तो कृषि में मशीनीकरण को भी बढ़ावा दिया गया। प्रायोगिक तौर पर जो वर्ष उन्नीस सौ साठ इकसठ में गहन कृषि जिला कार्यक्रम के तहत इसे बनाया गया, सॉरी अपनाया गया और उन्नीस सौ छियासठ से इसे पूरे देश में लागू किया गया। द्वितीय हरित क्रांति में जो है फसलों के दायरे तथा क्षेत्रों में जो है वृद्धि के साथ साथ कृषि पद्धति को संपोषणीय बनाने हेतु कार्बनिक कृषि को अपनाने पर जोर दिया गया और इसमें पूर्वी उत्तर भारत सहित अनेक ऐसे क्षेत्रों पर फोकस किया गया जहां संभाव्यता तो है परंतु वहां पर कृषि क्रांति सफल नहीं हो पाई थी। यानी कृषि क्रांति जो हरित सॉरी हरित क्रांति सफल नहीं, हरित क्रांति जो होती है एक, एक सीमित क्षेत्रों में ही जो सफलता मिली थी। अब इसमें दलहन जैसी फसलों के उत्पादन पर भी फोकस किया गया है, ठीक है। कृषि वित्त की बात करते हैं तो कृषि वित्त की आवश्यकता आवश्यकता जो है अलग अलग समस्याओं के लिए होती है और ये जो है अल्प अवधि में कृषि आगतों यानी कि उन इनपुट के लिए अल्पावधि ऋण यानी कि पंद्रह माह से कम मशीनें आदि खरीदने हैं, लेकिन मध्यावधि ऋण यानी कि पंद्रह माह से लेकर पाँच वर्षों के लिए तथा भूमि स्थायी सुधार करने में बड़ा निवेश करने आदि जैसी ज़रूरतों के लिए जो है पाँच वर्ष से अधिक के लिए दीर्घावधिक ऋणों की आवश्यकता होती है। कृषि वित्त के स्रोत की बात करते हैं तो संस्थागत स्रोत आता है उसमें, ठीक है।
और इसमें जो है संस्थागत स्रोतों में जो है कृषि वित्त की सर्वोच्च संस्था कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक बैंक यानी कि नाबार्ड है, तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इसकी स्थापना कब किया गया था? नाबार्ड की स्थापना तो ये उन्नीस सौ बयासी में किया गया था। और ये प्रत्यक्ष तौर पर जो है यानी कि डायरेक्ट ये ऋण न देकर कृषि ऋण देने वाली संस्थाओं का विनियमन करती है। इसके बाद दूसरा स्रोत आता है गैर संस्थागत स्रोत, और उसमें जो है महाजन अथवा साहूकार, मित्र अथवा संबंधी, जमींदार और व्यापारी आदि आते हैं। स्वतंत्रता के समय इनकी भूमिका काफ़ी अधिक थी। वित्त कृषि वित्त के संस्थागत स्रोतों में जो है वाणिज्यिक बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, सहकारी बैंक तथा सरकार है, ठीक है। अब जो है वाणिज्यिक बैंक, क्षेत्रीय बैंक, सहकारी बैंक आदि और सरकार आदि जो है गैर संस्थागत स्रोत के तहत आते हैं। 2018-19 की बात करें तो उसमें कृषि वित्त में सर्वाधिक योगदान जो है वाणिज्यिक बैंकों का लगभग पचहत्तर दशमलव छः आठ परसेंट का है। इसके बाद शीर्ष स्थान सहकारी बैंकों का आता है बारह दशमलव दो छः परसेंट। इसके बाद क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों का आता है बारह दशमलव जीरो पाँच परसेंट। तो ये याद रखना। अब हम बात करते हैं दुग्ध विकास एवं ऑपरेशन फ्लड। ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? तो वो दूध के विकास से संबंधित है। इंपॉर्टेंट है पॉइंट। ऑपरेशन फ्लड जो है सेकंड दुग्ध आपूर्ति से जो है संबंधित है और ये श्वेत क्रांति जो है दुग्ध उत्पादन से ही संबंधित है, यानी कि दूध का उत्पादन को श्वेत क्रांति कहते हैं। कृष्ण क्रांति को पेट्रोलियम उत्पाद से संबंधित है। अब देख लेते हैं कुछ क्रांतियां और उसके उत्पादन क्षेत्र के बारे में। तो हरित क्रांति का संबंध जो खाद्यान्न उत्पादन से संबंधित है। श्वेत क्रांति का संबंध दूध के उत्पादन से संबंधित है। पीली क्रांति का संबंध जो है तिलहन उत्पादन से संबंधित है। नीली क्रांति का संबंध जो है मत्स्य उत्पादन यानी कि मछली के उत्पादन से संबंधित है। रजत क्रांति का संबंध जो है अंडा या मुर्गी उत्पादन पालन से संबंधित है, ठीक है। लाल क्रांति का संबंध जो है मांस एवं टमाटर से के उत्पादन से संबंधित है। रजत रेशा क्रांति का संबंध जो कपास उत्पादन से संबंधित है। स्वर्ण रेशा क्रांति का संबंध जूट उत्पादन से संबंधित है। इसके बाद गोल्डन क्रांति का संबंध जो है फल उत्पादन से संबंधित है। भूरी अथवा धूसर क्रांति का संबंध उर्वरक उत्पादन से है। गोल क्रांति का संबंध आलू उत्पादन से है। गुलाबी क्रांति का संबंध जो है प्याज अथवा झींगा उत्पादन से संबंध, झींगा एक प्रकार की मछली होती है, ठीक है। तो ये कुछ क्रांतियां हो गई जिस जो पूछा जाता है गुलाबी क्रांति का संबंध। अब आगे हम देखेंगे बैंकों का राष्ट्रीयकरण तथा सुधार। तो इसमें जो है भारत में बैंकिंग इतिहास के बारे में कुछ जान लेते हैं। तो आधुनिक भारत आधुनिक काल में जो है भारत में बैंकिंग का प्रारंभ 1760 ईस्वी में हुआ और वहाँ सत्रह सौ साठ ईस्वी में जो बैंक ऑफ हिंदुस्तान की स्थापना के साथ हुआ। और ये जो है यूरोपीय प्रबंध के तहत जो कलकत्ता में यह पहला बैंक खोला गया था। सत्रह सौ छियासी ईस्वी में जनरल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना फिर दोबारा किया गया। और भारत में पहला प्रेसिडेंसी बैंक की बात करें तो 1806 में जो है बैंक ऑफ बंगाल के नाम से स्थापित हुआ, ठीक है।
तो अगर ये पूछा जाएगा कि पहला प्रेसिडेंसी बैंक की बात कर कौन सा है तो वो है बैंक ऑफ बंगाल, जो कि 1806 में खोला गया था। इसके बाद 1840 ईस्वी में बैंक ऑफ बॉम्बे तथा 1843 ईस्वी में बैंक ऑफ मद्रास अस्तित्व में आए। इसके बाद आगे चलकर 1921 में जो है इन्हीं तीन प्रेस, तीनों प्रेसिडेंसी बैंकों को मिलाकर जो है इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का गठन किया गया और जो 1 जनवरी 1955 को राष्ट्रीयकृत होकर ये भारतीय स्टेट बैंक यानी कि एसबीआई के रूप में सामने आया। तो स्टेट बैंक कब आया? भारतीय स्टेट बैंक वो 1 जनवरी 1955 को। और ये राष्ट्रीयकरण किसका हुआ? इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का, जो कि 1921 में इसे तीन प्रेसिडेंसी बैंकों को मिलाकर बनाया गया था। अभी तीन प्रेसिडेंसी बैंकों को, जैसे bank of Bengal, bank of Madras और बैंक ऑफ बॉम्बे को, ये तीन प्रेसिडेंसी बैंक थे, ठीक है। तो इस तरीके से ये कुछ इतिहास है। अठारह की बात करें तो वहाँ अठारह सौ तिरसठ में जो बैंक ऑफ अपर इंडिया और अठारह सौ पैंसठ में जो है इलाहाबाद बैंक की भी स्थापना की गई और ये जो है भारत के सबसे पहले ज्वाइंट स्टॉक बैंक थे। अठारह सौ इक्यासी में जो है प्रथम भारतीय joint bank, joint stock bank की बात करें तो वो था अवध कॉमर्शियल बैंक, ठीक है। इसके बाद सीमित दायित्व वाला पहला भारतीय बोर्ड द्वारा प्रबंधित ये बैंक था, ठीक है। इसी क्रम में जो अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में प्रथम पूर्ण रूप से भारतीय प्रबंधन वाले बैंक जो है पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना किया गया। भारतीयों के पूर्ण स्वामित्व और प्रबंधन वाला पहला भारतीय वाणिज्यिक बैंक जो था वो था सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया और जिसकी स्थापना 1911 में किया गया था। इसके बाद बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया, ठीक है। तो उसमें जो है भारतीय बैंकिंग के इतिहास में एक बड़ी घटना उन्नीस सौ उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को घटा, जब चौदह बैंकों की जिनकी जमा राशि पचास करोड़ रुपए अथवा उससे अधिक थी उनका राष्ट्रीयकरण कर दिया गया, नेशनलाइज कर दिया गया, ठीक है। और इसी क्रम में फिर से दोबारा किया गया पंद्रह अप्रैल 1980 को, और वो उस पंद्रह अप्रैल 1980 को जो है टोटल छः और वाणिज्यिक बैंकों का जिनका 200 करोड़ अथवा इससे अधिक जम, जमा जमा राशि वाले जो बैंक थे उनका राष्ट्रीयकरण नेशनलाइज किया गया, ठीक है। इसके बाद विजया बैंक एवं देना बैंक जो है विजया बैंक एवं देना बैंक के बैंक ऑफ बड़ौदा में विलय कर दिया गया और जो कि वर्तमान में भारतीय स्टेट बैंक के अतिरिक्त राष्ट्रीयकृत बैंकों की संख्या जो है अब ग्यारह हो गई है, ठीक है। तो राष्ट्रीयकृत बैंकों की संख्या कितनी है? ग्यारह है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने 30 अगस्त 2019 को 10 बैंकों का विलय चार बैंकों के रूप में किए जाने की बृहत योजना की घोषणा की है और इसके क्रियान्वित होने के बाद देश में भारतीय स्टेट बैंक के अतिरिक्त राष्ट्रीयकृत बैंकों की कुल संख्या घटकर 11 रह जाएगी। और इसके तहत कौन-कौन से बैंक हैं तो वो देख लेते हैं। ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स, ठीक है, और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया का विलय जो है पंजाब नेशनल बैंक में किया जाएगा। आंध्रा बैंक और कॉरपोरेशन बैंक का विलय जो है ये यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में किया जा रहा है। सिंडिकेट बैंक का केनरा बैंक में और इलाहाबाद बैंक का इंडिया बैंक में जो इंडियन बैंक में किया गया, ठीक है। तो इस तरीके से ये बैंक आपको याद रखने हैं। अब हम बात करते हैं भारतीय रिजर्व बैंक की, यानी कि जिसको आरबीआई कर, कहते हैं, जहां से नोट जारी होता है।
तो भारतीय रिजर्व बैंक जो है देश का एक केंद्रीय बैंक है और यह देश में मौद्रिक नीति का निर्धारण जो है इसी बैंक के द्वारा किया जाता है। भारत में एक केंद्रीय बैंक के गठन की अनुशंसा जो 1926 में गठित हिल्टन यंग समिति द्वारा किया गया था और इसी के अनुपालन में भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम जो है 1934 के तहत 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना किया गया और इसका 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को जो है राष्ट्रीयकरण नेशनलाइज किया गया। सी डी देशमुख जो थे स्वतंत्र भारत के पहले आरबीआई गवर्नर थे। इसके बाद आरबीआई के कार्य क्या क्या होते हैं, तो इसका कार्य होता है नोटों का निर्गमन करना, सरकार के बैंक के रूप में कार्य करना, बैंकों के बैंक के रूप में कार्य करना, साख यानी कि ऋण का नियंत्रण करना, ये मुख्य चार कार्य आरबीआई के होते हैं। केंद्रीय बैंक साख का नियंत्रण यानी कि ऋण का नियंत्रण दो विधियों से करता है। पहला है मात्रात्मक यानी कि परिणात्मक परिमाणात्मक नियंत्रण तथा गुणात्मक यानी कि चयनात्मक नियंत्रण। मात्रात्मक साख नियंत्रण के तहत जो है आरबीआई अर्थव्यवस्था में समान रूप से बिना भेदभाव के सभी क्षेत्रों में साख सृजनों को जो है प्रभावित करता है। गुणात्मक साख नियंत्रण हेतु जो है वो किसी क्षेत्र में विशेष में साख का नियंत्रण करता है, पूरी अर्थव्यवस्था में नहीं, ठीक है। तो ये दोनों में कुछ डिफरेंस हैं। अब इसके बाद तरलता नियंत्रण के जो है उपकरण की बात करते हैं कर लेते हैं। तो इसमें आता है पहला नगद आरक्षित अनुपात, यानी कि इसको शॉर्ट फॉर्म में सी आर आर कहा जाता है ना, cash ratio, cash reserve ratio, जिसको सी आर आर आप लोगों ने सुना होगा। तो देखिए इसको ये क्या होता है, तो ये अपनी सभी जमाओं यानी कि मांग जमा अथवा एवं सावधि जमा का वो अनुपात होता है जो वाणिज्यिक बैंकों को आरबीआई के पास जमा करना होता है और ये जो है सी आर आर कहलाता है। वर्तमान में तीन फरवरी 2022 तक की बात करें तो इसकी दर जो है चार परसेंट है। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो है पूछा जाता है सी आर आर की दर कितनी है अभी, तो वो अभी चार परसेंट है। ठीक है, इसके बाद सी आर आर में वृद्धि से बैंकों के पास तरलता में कमी आती है, जबकि इसके विपरीत इसमें कमी जो है तरलता को बढ़ाती है। दूसरा है दूसरा है सांविधिक तरलता अनुपात, जिसको एस एल आर कहा जाता है, और ये जो है बैंक की समग्र जमाओं का वो अनुपात होता है जो उन्हें सरकारी प्रतिभूतियों, स्वर्ण, नकदी जैसी चल एवं सुरक्षित संपत्तियों के रूप में रखना होता है, उसे एस एल आर कहते हैं। वर्तमान में तीन फरवरी तक 2022 तक जो है ये अट्ठारह परसेंट है। इसके बाद यह जो है यह भी तरलता से ऋणात्मक रूप से संबंधित होता है। इसके बाद दूसरा बी आता है साख नियंत्रण के उप, उपकरण की बात करें तो उसमें आता है रेपो दर। रेपो दर यानी कि रेपो रेट, और यह वह दर होता है जिस पर आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों को अल्पकालीन ऋण उपलब्ध कराता है, ठीक है। और यह अनुसूचित बैंकों के साथ जो है साख सृजन क्षमता को जो है प्रभावित भी करता है। रेपो की कम दर के कारण बैंक अधिक मात्रा में साख सृजन कर सकते हैं क्योंकि उन्हें आरबीआई से सस्ती दर पर ऋण की प्राप्त होती है।
रिवर्स रेपो दर दूसरा आता है, तो रिवर्स रेपो दर की बात करें तो वह दर होता है जिस पर आरबीआई जो है वाणिज्यिक बैंकों की आरबीआई में जमाओं पर ब्याज देता है, रिवर्स रेपो दर कहलाता है। ठीक है, बैंक दर क्या होता है, बैंक रेट क्या होता है, तो वह रेट वह रेट होता है जिस पर आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों को दीर्घकालीन ऋण देता है, बैंक रेट कहलाता है और इसका भी साख सृजन से विपरीत संबंध होता है। इसके बाद चौथा आता है सीमांत स्थायी सुविधा दर यानी कि एमएसएफ रेट, और यह अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक अपनी अल्पकालीन तरलता आवश्यकता है आवश्यकता की पूर्ति हेतु अपने एसएलआर के बदले आरबीआई के जिस पर ऋण जिस दर पर ऋण लेते हैं उसे एम एमएसएफ दर कहा जाता है, एमएसएफ रेट कहा जाता है। और यह जो है बैंक एमएसएफ पर अपनी कुल जमाओं के दो परसेंट से अधिक ऋण नहीं ले सकते हैं। अब आरबीआई द्वारा साख नियंत्रण की बात करें तो पहले जो आता है परिणात्मक परिमाणात्मक या मात्रात्मक साख नियंत्रण, उसमें आता है बैंक दर, एमएसएफ दर, खुले बाजार की क्रियाएं जिसमें शेयरों की खरीद बिक्री आती है, रिवर्स रेपो रिवर्स रेपो, ठीक है, सीआरआर और एसएलआर आता है। और दूसरा आता है चयनात्मक या साख नियंत्रण उपक्रम में, तो उसमें आता है न्यूनतम सीमा का निर्धारण, नैतिक दबाव का सलाह, साख मानदंड का निर्धारण। अब हम बात करेंगे क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना की बात करें तो वर्ष 1975 से शुरुआत हुआ और इन बैंकों में 50 परसेंट पूंजी जो है केंद्र सरकार की, 35 परसेंट पूंजी जो है किसी वाणिज्यिक बैंक की होती है तथा 15 परसेंट पूंजी जो है संबंधित राज्य सरकारों की लगी होती है। इस तरीके से ग्रामीण बैंकों की स्थापना होती है और यह ग्रामीण वित्त हेतु जो है समर्पित संस्थान होता है। सहकारी बैंक की बात करते हैं तो ये जो है इसके तीन स्तरीय होते हैं। पहला होता है राज्य स्तर पर राज्य सहकारी बैंक, दूसरा होता है जिले स्तर पर केंद्रीय सहकारी बैंक, तीसरा होता है स्थानीय स्तर पर प्राथमिक सहकारी साख संगठन। ठीक है, राज्य सरकारी बैंक की बात करें तो उपभोक्ताओं से सीधे जुड़े नहीं जुड़े नहीं होते, बल्कि ये शेष दोनों स्तरों के बैंकों का विनियमन करते हैं तथा इसका पुनर्वित्त पोषण करते हैं। ठीक है, कृषि में दीर्घकालीन ऋण जो है भूमि विकास बैंकों द्वारा ही दिया जाता है। भारत का औद्योगिक वित्त निगम यानी कि आईएफसीआई एक गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी है और यह विविध उद्योगों की वृद्धि के लिए जो है वित्तीय सहायता प्रदान करता है। आईएफसीआई की स्थापना 1948 में किया गया था। इसके बाद भारतीय औद्योगिक ऋण तथा निवेश निगम की बात करें यानी कि आईसीआईसीआई बैंक की स्थापना 1955 में किया गया था। आईसीआईसीआई की फुल फॉर्म होता है industrial credit and investment corporation of India. ठीक है, इसके बाद भारतीय औद्योगिक विकास बैंक की बात करते हैं जिसको industrial development bank of India यानी कि आईडीबीआई बैंक कहा जाता है, उसकी स्थापना जुलाई उन्नीस में किया गया था। भारतीय यूनिट ट्रस्ट यानी कि यूटीआई की स्थापना उन्नीस में ही किया गया। सेक्शंस सेंसेक्स बीसीई और निफ्टी बीएसई और निफ्टी शेयर बाजार से संबंधित होता है। राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड, इसको शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं, इसका फुल फॉर्म बात करें तो national bank for agriculture and rural development, और यह भारत में जो है कृषि क्षेत्र को वित्त प्रदान करने वाली सर्वोच्च संस्था है।
नाबार्ड की स्थापना जो है बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी को किया गया था, इंपॉर्टेंट है चीज़। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है, ठीक है, दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट है। किसान क्रेडिट योजना की शुरुआत जो है, क्रेडिट कार्ड योजना की शुरुआत अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे में किया गया था। नाबार्ड किसान क्रेडिट कार्ड जो है प्रबंधन की इकाई होती है। भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक की बात करें यानी कि इसको शॉर्ट फॉर्म में सीडीबी कहा जाता है और इसकी स्थापना दो अप्रैल उन्नीस सौ नब्बे को किया गया था, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है। देश में सर्वप्रथम दो अक्टूबर उन्नीस सौ पचहत्तर को पाँच क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक स्थापित किए गए थे। उन्नीस सौ सत्तावन में जो है भारत में मुद्रा का दशमलव प्रणाली जो है प्रचलन में आया। National stock exchange of India की स्थापना उन्नीस सौ बानवे में किया गया था। निक्की यानी कि टोक्यो स्टॉक एक्सचेंज का जो है स्टॉक मूल्य सूचकांक है एक, ठीक है। इसके बाद बीएसई जो है भारत का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है जिसकी स्थापना अठारह सौ पचहत्तर में किया गया था। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज यानी कि बीएसई जो है संवेदी सूचकांक को संक्षिप्त रूप में सेंसेक्स कहा जाता है। बम्बई शेयर बाजार बीएसई जो है दलाल स्ट्रीट मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है, ठीक है। मुंबई के मुंबई में एक दलाल स्ट्रीट है, ठीक है, तो वहाँ पर जो है बम्बई बम्बई शेयर स्टॉक जो है शेयर बाजार स्ट्रीट है, स्थित है। भारत में मुद्रा स्फीति के प्राकलन का सबसे प्रचलित माप जो है थोक मूल्य सूचकांक होता है। ए डब्ल्यू फिलिप्स ने जो है स्फीति की दर बेरोजगारी की दर के बीच जो है एक विलोम संबंध पाया। सार्वजनिक क्षेत्रों में जो है बैंकों, सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक में जो State Bank of India SBI सबसे बड़ा व्यापारिक बैंक होता है और वर्तमान में इसके चेयरमैन जो है दिनेश कुमार खारा हैं। भारतीय स्टेट बैंक जो है भारत का पहला बैंक है जिसने चीन में अपनी प्रथम शाखा खोली। भारत का निजी क्षेत्र का तीसरा सबसे बड़ा बैंक जो है एक्सिस बैंक ने शंघाई चीन में सर्वप्रथम अपनी शाखा स्थापित की है। इनसाइडर ट्रेडिंग शेयर बाजार से संबंधित और ये अवैध कार्य माना गया है। आरबीआई ने जो है दिसंबर उन्नीस सौ उनहत्तर से लीड बैंकिंग योजना प्रारंभ किया है। स्मार्ट मनी शब्द का प्रयोग जो है क्रेडिट कार्ड के लिए किया जाता है। प्लास्टिक मनी जो है ये इसका नगद या मुद्रा का एक विकल्प है। प्लास्टिक मनी के उदाहरण की बात करें तो credit card, debit card, smart card एवं एटीएम आदि होते हैं। प्लास्टिक मनी का सर्वप्रथम प्रयोगकर्ता जो है वह ऑस्ट्रेलिया देश रहा है। मुद्रा निर्गमन मुद्रा निर्गमन आरबीआई के प्रमुख कार्यों में से एक है। प्रधान उधारी दर यानी कि पीएलआर वो ब्याज दर होती है जिस पर बैंक अपने सर्वप्रिय विश्वसनीय ग्राहक को ऋण देता है। अब बैंक कुछ देख ले, देख लेते हैं उसकी स्थापना वर्ष। तो भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना 1955 में किया गया था। क्षेत्रीय बैंक की स्थापना जो है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना 1975 में किया गया था। नाबार्ड की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में और सीडीबी की स्थापना 1990 में किया गया था। एम थ्री क्या होता है? तो एम थ्री बराबर एम वन प्लस व्यावसायिक बैंकों की निवल आवधिक जमाएं होती हैं। ब्याज की वह दर जिस पर आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों को अल्पावधि कोष उधार देता है उसे रेपो दर कहते हैं, जबकि प्रक्रिया का यह विलोम अगर हो जाए तो उसे रेपो रिवर्स रेपो दर कहा जाता है। भारत में मुद्रा एवं साख का नियंत्रण भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा किया जाता है। मुद्रा एवं साख का नियंत्रण जो है आरबीआई के परिमाणात्मक और गुणात्मक उपायों का उपयोग करता है।
मुद्रास्फीति जो है ऋणी वर्ग को लाभ और बॉन्ड धारकों को जो है हानि पहुंचाती है। भारत में सिक्के ढालने का एकमात्र अधिकार जो है भारत सरकार के पास होता है। काली मुद्रा से तात्पर्य ऐसी मुद्रा होती है जिसका, जिस पर आयकर नहीं, यानी कि ब्लैक मनी जिसको कहा जाता है इंग्लिश में, उसको जो है इस पर आयकर नहीं दिया गया होता है। इसके बाद कुछ देश हैं, उनकी मुद्राओं के नाम जान लेते हैं, करेंसी के नाम। तो बांग्लादेश में टका जो है मुद्रा का नाम होता है, नेपाल में रुपया कहते हैं, इराक में जो है इराकी दीनार बोला जाता है, इटली में जो है लीरा इसको कहा जाता है, वर्तमान में यूरो है, ठीक है। थाईलैंड में थाई बहत होता है, वियतनाम में जो है वियतनामी डोंग होता है, ईरान में रियाल कहते हैं इसको, चीन में युआन, जापान की मुद्रा येन है, भारत का रुपया है, तुर्की का जो है टर्किश लीरा है और मलेशिया का मुद्रा रिंगरिट है, ठीक है, रिंगरिट। और दक्षिण कोरिया के मुद्रा की बात करें तो दक्षिण कोरियन वान है। अब उन्नीस सौ इक्यानवे में आर्थिक सुरक्षा सुधार तथा उसके बाद की अर्थव्यवस्था की बात करेंगे तो नवरत्न का विचार जो है सार्वजनिक क्षेत्र के चयनित उद्यम से संबंधित है। और जनवरी 2022 तक महारत्न कंपनियों की संख्या की बात करें तो टोटल 11 हो गई हैं और नवरत्न कंपनियों की संख्या टोटल 13 हो गई है। अब जो भारत में 11 महारत्न कंपनियां उनके उनके नाम जान लेते हैं। तो पहला है भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड, ठीक है, दूसरा है कोल इंडिया लिमिटेड, तीसरा है गेल इंडिया लिमिटेड, चौथा इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड, पांचवा है national thermal power corporation limited, इसके बाद छठा है oil and natural gas corporation limited, steel authority of India limited SAIL जिसको कहते हैं, भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड, नवा है हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड, दसवां है पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन लिमिटेड और ग्यारहवां जो है वो है पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड। इसके बाद हथकरघा क्षेत्र के विकास के संबंध में बात करें तो मीरा सेठ समिति का जो है गठन किया गया था और वी I F R, ठीक है, का विस्तारित रूप की बात करें तो board for industrial and financial reconstruction होता है। हिंदी में इसको औद्योगिक एवं वित्तीय पुनर्निर्माण बोर्ड कहा जाता है और इसकी स्थापना जो है वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में किया गया था। रोजगार की दृष्टि से बात करें तो उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग जो है वो हथकरघा उद्योग है। औद्योगिक विकास की दृष्टि से जो है उत्तर प्रदेश का पश्चिमी क्षेत्र सर्वाधिक विकसित है। इसके बाद मिनरल्स कमोडिटी समरीज 2021 के अनुसार बात करें तो वर्ष 2020 में विश्व स्तर पर सीमेंट उत्पादन में भारत का दूसरा स्थान है। कोयले का सर्वाधिक उपयोग जो है ऊर्जा के उत्पादन में होता है। अब देखिए कटनी स्थान है जो कि सीमेंट उत्पादन से संबंधित है, सूरत जो है वो सूती वस्त्र से संबंधित है, चुर्क जो है सीमेंट उद्योग से संबंधित है, ध्रुव रिएक्टर जो है कलपक्कम उत्पादन में है जो कि रिएक्टर का काम करता है। अगला है भारत में जो है औद्योगिक विकास हेतु संयुक्त क्षेत्र का विचार वर्ष जो है उन्नीस सौ छप्पन की औद्योगिक क्रांति नीति के प्रस्ताव में रखा गया था। अगला पॉइंट है भारत में पर्यटन और होटल उद्योग का विकास जो है I T D C का कार्य होता है। नेक्स्ट पॉइंट है गोल्डन हैंड शेक का संबंध जो है वो स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति योजना से होता है। हजीरा उर्वरक कारखाना की बात करें तो प्राकृतिक गैस पर ही आधारित होता है। साल की लकड़ी का उपयोग जो है ये अधिकतर रेलवे स्लीपर में होता है, ठीक है।
आधुनिक सभ्यता के लिए सबसे मूलभूत जो है लौह इस्पात को माना जाता है। सार्वजनिक उद्यमों में है जो विनिवेश वर्ष है उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे से प्रारंभ हुआ, ठीक है। अब कुछ स्थान के हैं जो कि जैसे कि विशाखापत्तनम में जो है पोत निर्माण औद्योगिक केंद्र है। मूरी जो कि झारखंड में पड़ता है एल्युमिनियम निर्माण औद्योगिक केंद्र है। इसके बाद गुड़गांव, अब गुरुग्राम जिसे कहते हैं हरियाणा में है, यहाँ पे मोटर गाड़ियों के संबंधित औद्योगिक केंद्र है। और पनकी जो कि उत्तर प्रदेश में पड़ता है, यहाँ पे उर्वरक संयंत्र केंद्र है। कोयम्बटूर नगर में जो है सूती वस्त्र उद्योग है। राउरकेला में लौह इस्पात उद्योग है। कपूरथला जो है रेल के डिब्बे से संबंधित है। बरौनी जो है वो तेल शोधन से संबंधित है। आगे बात करते हैं सिंगरौली जो मध्य प्रदेश में है कोयला उत्पादन से संबंधित है। कजरहट चुनार उत्तर प्रदेश में सीमेंट उत्पादन से संबंधित है। कोयली बड़ोदरा गुजरात में तेल शोधन से संबंधित है। आनंद गुजरात जो है दूध से संबंधित है, ठीक है। इसके बाद अब हम बात करते हैं पॉइंट फिर ग्रामीण युवकों की नियोजनीयता बढ़ा बढ़ाने के लिए जो दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना की शुरुआत किया गया है। ब्याज अदायगी और पूर्व प्रदत्त प्रीमियम जो है केंद्र सरकार के व्यय की सबसे बड़ी मद होती है। भारतीय रिजर्व बैंक जो है मौद्रिक नीति बनाता है। वित्त आयोग जो है केंद्र एवं राज्यों के मध्य राजस्व एवं वित्तीय संसाधनों का बंटवारा करता है। आर्थिक समीक्षा समीक्षा जो है वित्त मंत्रालय द्वारा तैयार किया जाता है। बजट सरकार की राजकोषीय नीति से जो है ये संबंधित होता है। भारत में व्यय कर लगाने का सुझाव जो है सर्वप्रथम कॉल्डोर ने दिया था, ठीक है। पैन कार्ड का आयकर विभाग द्वारा जारी किया गया कार्ड होता है जिस पर व्यक्ति का नाम, जन्मतिथि, पैन नंबर अंकित होता है। पैन कार्ड व्यक्ति के पते को नहीं प्रमाणित करता है, ठीक है। इसके बाद पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष की बात करें तो एन के सिंह की नियुक्ति की गई है। और प्राथमिक घाटे को प्राप्त करने के हेतु जो है राजकोषीय घाटे में से ब्याज अदायगियों को घटा दिया जाता है, जब जिससे कि प्राथमिक घाटा प्राप्त हो जाता है। यानी कि प्राथमिक घाटा बराबर होता है राजकोषीय घाटा माइनस ब्याज अदायगी। बजटीय घाटा होता है कुल प्राप्तियां माइनस कुल व्यय। राजस्व घाटा होता है राजस्व प्राप्तियां माइनस राजस्व व्यय। सभी घाटों में जो है राजकोषीय घाटा सर्वाधिक बड़ा होता है। स्टाम्प शुल्क का आरोपण केंद्र करता है और किंतु उसका संग्रह जो है और विनियोजन जो है यानी कि व्यय राज्य करता है। सीमा शुल्क और निगम कर जो है संघीय सरकार के द्वारा लगाए गए एवं उद्ग्रहित किए जाते हैं। बिक्री कर पर जो है राज्य सरकार सरकारों का जो है अनन्य रूप से अधिकार होता है। संपत्ति कर, भू राजस्व कर, उपकार कर सॉरी उपहार कर और ज्योत कर पर जो है राज्य सरकारों का अधिकार होता है। आयकर, संपत्ति कर और संपदा शुल्क जो है ये प्रत्यक्ष कर होता है, डायरेक्ट टैक्स होता है, ठीक है। आयकर, संपत्ति कर और संपदा शुल्क, क्योंकि इनमें जो है करापात और कराघात दोनों एक ही व्यक्ति पर होते हैं। इसके बाद बिक्री कर में जो है कर विक्रेता पर लगता है और कराघात पर अंततः जो है वह वह क्रेता को अदा करना होता है, करापात होता है। अतः यह जो है अप्रत्यक्ष कर होता है। मोड वैट अथवा संशोधित मूल्य वर्धित कर यानी कि वैट जिसको कहते हैं वैल्यू एडेड टैक्स का संबंध जो उत्पाद कर से होता है। मूल्य आधारित कर यानी कि वैल्यू एडेड टैक्स यानी कि वैट जो है बहुबिंदु लक्ष्य आधारित प्रणाली होता है। सेवा कर एक अप्रत्यक्ष यानी कि इनडायरेक्ट कर होता है। इसे चलैया समिति की संस्तुति पर जो है उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे की वित्तीय वर्ष की अवधि में लागू किया गया। भारत में सर्वप्रथम मूल्य वर्धित वैट जो है लगाने वाला राज्य जो था वो हरियाणा था, दो हज़ार तीन में लगाया था, ठीक है। देश के केंद्र शासित प्रदेशों अंडमान और निकोबार तथा लक्षद्वीप में बिक्री कर लागू नहीं है। आयकर जो है व्यक्तिगत आय पर लगाया जाने वाला कर होता है। उत्तर प्रदेश में बिक्री कर को जो व्यापार कर कहा जाता है। सीमा शुल्क यानी कि कस्टम ड्यूटी केंद्र सरकार द्वारा आयात या निर्यात पर लगाया जाने वाला कर होता है।
उत्पाद शुल्क जो है देश में उत्पादित की जाने वाली वस्तुओं पर लगाया जाता है और इस प्रकार उत्पाद शुल्क एक वस्तु कर होता है। उत्पाद शुल्क यानी कि एक्साइज ड्यूटी, बिक्री कर यानी सेल्स टैक्स, सीमा शुल्क यानी कि कस्टम ड्यूटी और सेवा कर यानी कि सर्विस टैक्स आदि जो है ये सारे इनडायरेक्ट टैक्स यानी कि अप्रत्यक्ष कर होते हैं। आयकर यानी कि इनकम टैक्स, निगम कर यानी कि कॉर्पोरेट टैक्स एवं संपत्ति कर यानी कि वेल्थ टैक्स जो होता है ये सारे तीनों प्रत्यक्ष कर यानी कि डायरेक्ट टैक्स होता है, ठीक है। राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन नियम, ठीक है, 2003 26 अगस्त 2003 को अधिनियमित किया गया, जो 5 जुलाई 2004 से प्रभावी है। शराब पर उत्पादन कर राज्य सरकारों द्वारा लगाया जाता है। सीमा शुल्क निगम कर से आय के साधन केवल संघीय सरकार के लिए होते हैं। ट्रांजैक्शन शुल्क जो है हवाई यात्रा से संबंधित है। सेनवैट का संबंध जो केंद्रीय उत्पादन शुल्क से संबंधित होता है। अब वित्त आयोग के और उनके अध्यक्ष के बारे में जान लेते हैं। तो प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष थे केसी नियोगी, नौवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे एन के एन के पी साल्वे, दसवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं के सी पंत, ग्यारहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे एम ए एम खुसरो, बारहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे सी रंगराजन, तेरहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष विजय केलकर, चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे डॉक्टर वाई बी रेड्डी और पंद्रहवें आयोग वित्त आयोग के अध्यक्ष बनाए गए हैं डॉक्टर एन के सिंह। भारत में न्यूनतम वैकल्पिक कर यानी कि मैट का समावेश जो है वर्ष उन्नीस सौ छियानवे सत्तानवे में किया गया था। चलैया समिति का संबंध जो है प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष कर में सुधार से संबंधित है, ठीक है। मनोरंजन कर जो है केंद्र सरकार नहीं लगाती है। कंपनी कर वह कर होता है जो कंपनी की आय पर लगता है, ठीक है। शब्द जो है बुल तथा बियर, ये दोनों शब्द जो है शेयर बाजार से संबंधित होता है। भारत के शेयर बाजार के कार्य को सेबी नियंत्रित करता है, ठीक है। भारतीय रुपए को मार्च उन्नीस सौ चौरानवे से चालू खाते में परिवर्तनीय बनाया गया। सरकार ने जो है बीमा व्यवसाय के नियमन के लिए इंश्योरेंस नियमन एवं विकास प्राधिकरण यानी कि इरडा का गठन किया और भारतीय जीवन बीमा निगम की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में किया गया, ठीक है, जिसको एल आई सी कहते हैं। एस्चुरीज शब्द जो है बीमा से ही संबंधित होता है। बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में पारित किया गया था और यह अधिनियम जो पच्चीस अक्टूबर उन्नीस सौ पचहत्तर से प्रभावी माना जाएगा। भारत में छिपी हुई यानी कि प्रच्छन्न बेरोजगारी जो है कृषि क्षेत्र में अधिक मिलती है, ठीक है। तो ये पूछा जा सकता है कि छिपी हुई बेरोजगारी जो है किस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा है, तो वो कृषि क्षेत्र में सबसे ज़्यादा है। भारत निर्माण कार्यक्रम केंद्र सरकार द्वारा वर्ष उन्नीस सौ पाँच, दो हज़ार पाँच में प्रारंभ किया गया। भारत निर्माण योजना में ग्रामीण क्षेत्रों में विद्युत, सड़क, पेयजल, दूरसंचार, सिंचाई एवं निर्धन आवासों का जो है निर्माण आदि शामिल थे। तमिलनाडु ने सबसे पहले एक रुपये के किलोग्राम चावल योजना की शुरुआत की। संगम योजना जो है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को प्रारंभ किया गया। पच्चीस दिसंबर दो हज़ार से प्रारंभ प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का उद्देश्य जो है ग्रामों को शहरों से जोड़कर ग्रामीण गरीबी का उन्मूलन कर सामुदायिक जीवन का विकास करना है। एक अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे को उन्नीस सौ निन्यानवे को स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना शुरुआत किया गया था, ठीक है। अब कुछ योजना है और उनसे प्रारंभ कब किया गया ये देख लेते हैं। जैसे कि <clears throat> प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना जो है बीस मई दो हज़ार बीस को शुरुआत किया गया। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना जो है एक जून दो हज़ार बीस को स्टार्ट किया गया। सुपोषित माँ अभियान ये जो है बीस उनतीस फरवरी दो हज़ार बीस को स्टार्ट किया गया। कृषि श्रमिक श्रमिक सामाजिक सुरक्षा योजना दो हज़ार एक में स्टार्ट किया गया। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना उन्नीस सौ निन्यानवे में स्टार्ट किया गया। रोजगार गारंटी योजना दो हज़ार छः में, प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना दो हज़ार दो हज़ार एक में, सर्व शिक्षा अभियान जो है दो हज़ार एक में, साक्षर भारत मिशन जो है दो हज़ार नौ में, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड जो है <clears throat> उन्नीस सौ सत्तासी में, राष्ट्रीय साक्षरता मिशन जो है उन्नीस सौ अट्ठासी में स्टार्ट किया गया, ठीक है।
आगे हम बात करते हैं फिर पॉइंट टू पॉइंट, तो राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना, ठीक है, जो कि 2 फरवरी 2006 से प्रारंभ किया गया था। राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी जिसको नरेगा कहते हैं, और यह रोजगार की एक योजना न होकर एक कानूनी व्यवस्था है। मनरेगा 1 अप्रैल 2008 से देश के सभी जिलों में लागू किया गया। 2 अक्टूबर 2009 को राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम जो है नरेगा का पुनर्नामकरण महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी अधिनियम मनरेगा किए जाने की घोषणा किया गया। भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम प्रायोगिक स्तर पर 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को जो है शुरुआत किया गया था। भारत में सामुदायिक विकास के निर्माता थे, मुख्य निर्माता थे, उनका नाम था एस के डे, ठीक है, एस के डे। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान जो हैदराबाद में स्थित है। केंद्र सरकार द्वारा आम आदमी बीमा योजना जो है 2 अक्टूबर 2007 से शुरुआत किया गया। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन जो है 12 अप्रैल 2005 से शुरुआत किया गया। Unique identification authority of India यानी कि यूआईडी द्वारा प्रवर्तित आधार 12 अंकीय विशेष पहचान नंबर है, ठीक है। इसके बाद सितंबर दो हज़ार, सितंबर 2010 में महाराष्ट्र के नंदुरबार जिले के तेम्भली गांव पर आधार परियोजना की सर्वप्रथम शुरुआत हुई थी। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वृद्धावस्था पेंशन योजना को 19 नवंबर 2007 को प्रारंभ किया गया। पूर्व में यह योजना राष्ट्रीय वृद्धावस्था पेंशन योजना के नाम से जानी जाती थी। 25 से 27 सितंबर 2015 को सतत विकास लक्ष्य की अवधि बढ़ाकर वर्ष 2030 तक कर दी गई है। अब सहस्त्राब्दी विकास लक्ष्य जो है एमडीए का स्थान जो सतत विकास लक्ष्य एसडीजी ने ले लिया है। सर्व शिक्षा अभियान का प्रारंभ जो है केंद्र सरकार ने वर्ष 2001 में शुरुआत किया गया किया था और इसके तहत जो है 6 से 14 वर्ष की आयु के बच्चे जो है सभी बच्चों को इसमें शामिल किया गया है। मध्याह्न भोजन यानी कि मिड डे मील योजना जो है भारत सरकार तथा उत्तर प्रदेश में 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे से लागू किया गया था। स्कूल चलो अभियान जो है ये उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जुलाई 2000 में प्रारंभ किया गया था। स्वच्छ भारत अभियान 2 अक्टूबर 2014 से प्रारंभ हुआ। विजन 2020 फॉर इंडिया भूतपूर्व भारतीय राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वारा प्रस्तावित दस्तावेज है। पूरा यानी कि providing for of urban amenities to rural areas यानी कि पूरा की अवधारणा को पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने प्रस्तुत किया था। भारतवर्ष में केवल दिव्यांगों के लिए जो है स्थापित प्रथम विश्वविद्यालय चित्रकूट उत्तर प्रदेश में है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाया जाता है। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस जो 15 मार्च को मनाते हैं हर वर्ष। एंड्रा गोगी जो है ये प्रौढ़ शिक्षा एडल्ट एजुकेशन का दूसरा नाम है, ठीक है। तरुण भारत संघ जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा स्थापित एक स्वयंसेवी संस्था है। अब राष्ट्रीय युवा नीति की बात करें 2003 के स्थान पर राष्ट्रीय युवा नीति 2014 का शुभारंभ 9 जनवरी 2014 को किया गया। नालंदा परियोजना जो है अल्पसंख्यकों के उच्च शिक्षण संस्थानों के लिए है, जिसका शुभारंभ 4 मार्च 2014 को किया गया। नालंदा परियोजना की शुरुआत जो है अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय से किया गया है। केंद्रीय सरकार ने बालिका शिशु के लिए धन लक्ष्मी योजना प्रारंभ किया गया। जनपद प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में आरंभ हुआ। राष्ट्रीय विकास परिषद यानी कि एनडीसी का गठन जो है 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को किया गया था और इसका मुख्य कार्य है पंचवर्षीय योजनाओं का अनुमोदन करना, ठीक है। पंचवर्षीय की जगह जो है अब नीति आयोग आ गया है, योजना आयोग की जगह, तो उसका अनुमोदन करता है ये। आगे वित्त आयोग एक संवैधानिक संवैधानिक निकाय है, जबकि नीति आयोग संवैधानिक निकाय नहीं है, ठीक है। ये आपको याद रखना है, पूछा जा सकता है एक नंबर में। प्लानिंग एंड द पुअर पुस्तक के लेखक कौन है? तो बी एस मिन्हास हैं।
स्वास्थ्य बीमा पोर्टेबिलिटी को जो है एक अक्टूबर 2011 से लागू किया गया। कापार्ट का संबंध जो है ग्रामीण कल्याण कार्यक्रमों की सहायता व मूल्यांकन से है। आर्थिक नियोजन जो है समवर्ती सूची का विषय, संविधान के समवर्ती सूची का विषय आर्थिक नियोजन है। भोजन, काम और उत्पादन का नारा जो है सातवीं पंचवर्षीय योजना में दिया गया था। अर्थशास्त्री जो है अर्थशास्त्री रैगनर नर्क्से की पुस्तक है problem of capital formation and under developed countries. जुलाई 2013 में योजना आयोग द्वारा जारी गरीबी के नवीनतम आकलन के अनुसार वर्ष 2011-12 में सर्वाधिक गरीबी परसेंटेज वाला राज्य जो है छत्तीसगढ़ है, जो कि उनतालीस दशमलव नाइन थ्री परसेंट है। एक अप्रैल 2015 को विदेश व्यापार नीति 2015 टू बीस जारी किया गया। अर्थव्यवस्था में सेवाओं के निर्यात को अदृश्य निर्यात कहा जाता है। फेमा यानी कि फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट, जिसको फेमा कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में, का स्थान अब फेरा वर्ष 2002 से जो है पूर्ण रूप से लागू हुआ। निर्यात आयात यानी कि एग्जिम बैंक एग्जिम बैंक का गठन जो है भारत में वर्ष उन्नीस सौ बयासी में किया गया था। जब कोई देश अपनी मुद्रा का अवमूल्यन करता है तो इसका प्रभाव होता है कि आयात महंगे हो जाते हैं और निर्यात सस्ते हो जाते हैं, ठीक है। यानी खरीदने वाली चीज़ें महंगी हो जाती हैं और बेचने वाली चीज़ें सस्ती हो जाती हैं। जहाँ मांग से पूर्ति अधिक होती है वहाँ क्रेता का बाजार कहलाता है, ठीक है। इंडिया ब्रांड इक्विटी फाउंडेशन की स्थापना वर्ष 2003 में किया गया। कल्चर्ड मोती का उत्पादन उत्पादन जो जापान का महत्वपूर्ण कुटीर उद्योग है, ठीक है। वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक का जो है वार्षिक प्रकाशन होता है। राष्ट्रीय कृषि आर्थिकी एवं नीति अनुसंधान केंद्र जो है नई दिल्ली में स्थित है, ठीक है। एक मार्ग यानी कि एक प्रमाणन एक चिन्ह है जो भारत में कृषि अथवा खाद्य उत्पादों अथवा पदार्थों पर लगाया जाता है, ठीक है। जो ये शुद्धता की जो है प्रमाणिकता होती है कि शुद्ध शुद्ध चीज़ें जो उसमें है वो शुद्ध है, ठीक है। आगे हम बात करते हैं तो खादी एवं ग्रामीण उद्योग का आयोग का मुख्यालय जो है मुंबई में है और इसका गठन वर्ष 1956 में किया गया था। जवाहरलाल नेहरू राष्ट्रीय शहरी नवीकरण मिशन जो है J N N U R M, जो कि दिसंबर 2005 में शुरुआत किया गया था, ठीक है। और इस योजना का स्थान 2015 से प्रारंभ अमृत योजना ने ले लिया है, ठीक है। विश्व जनसंख्या दिवस प्रतिवर्ष जो है 11 जुलाई को मनाया जाता है। जनसंख्या 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत की विश्व जनसंख्या में जो साढ़े सत्रह परसेंट की भागीदारी है। अब कुछ व्यक्ति हैं और उनसे संबंधित क्षेत्र हैं तो उसको हम देखेंगे। एम एस स्वामीनाथन का संबंधित क्षेत्र है हरित क्रांति से, ठीक है। एल के झा जो है वो कराधान से संबंधित है। सी टी कुरियन जो है अर्थशास्त्री हैं। मोरारजी देसाई जो है बैंकों के सामाजिक नियंत्रण से संबंधित थे। गोपी रैया समिति जो है बैंकिंग सेवा से सुधार से संबंधित है। आबिद हुसैन समिति जो है लघु उद्योग से संबंधित है। मेरठ सेठ समिति जो हथकरघा विकास से संबंधित है। इसके बाद तारापोर समिति जो है रुपये की पूंजी खाते की परिवर्तनों से संबंधित है, ठीक है। राजा चलैया समिति जो है कर सुधार से संबंधित है। रतन टाटा ने नैनो प्रोजेक्ट को सिंगूर से हटाकर साणंद ले जाने का निर्णय लिया है। औद्योगिक विकास की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का पश्चिमी क्षेत्र सर्वाधिक विकसित है। Central institute of agricultural engineering Bhopal में स्थित है। विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय जो है जनेवा में स्थित है। उत्तर प्रदेश में खादी ग्रामोद्योग बोर्ड की स्थापना वर्ष 1970 में किया गया। पैन के प्रारंभ के पांच अक्षर, प्रारंभ में पांच अक्षर अक्षर होते हैं, जैसे कि A F G Z P K, कुछ अंक होते हैं बीच में चार, इसके बाद लास्ट में क्या होता है। तो इसमें जो पी जो है ये इसका क्या मतलब होता है, तो पी का मतलब होता है पर्सनल यानी कि व्यक्तिगत। ये पूछा जा चुका है एग्जाम में, इसलिए इसको इसमें रखा गया पॉइंट को, ठीक है। अगला है प्रधानमंत्री जन धन योजना के लिए दुर्घटना बीमा जो है वो एक लाख रुपए एवं जीवन बीमा जो है तीस हज़ार रुपये है। वर्ष दो हज़ार प्रारंभ में प्रारंभ किया गया। दीनदयाल अंत्योदय योजना ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्रों में कौशल विकास से संबंधित है।
अब देखेंगे केंद्रीय बजट 2022-23 जो भी हाल ही में एक फरवरी को जारी किया गया प्रधान वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा, ठीक है। तो ये 2022-23 पेश किया गया था, इसकी कुछ निम्न बातें उसको हम देख लेते हैं। तो भारत की आर्थिक वृद्धि दर जो है नौ दशमलव दो परसेंट अनुमानित किया गया है, जो सभी बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में सबसे अधिक है, ठीक है। चौदह क्षेत्रों में उत्पादन से जुड़ी प्रोत्साहन योजना के तहत साठ लाख नए रोजगार का सृजन होगा, ये इस अर्थव्यवस्था में कहा गया है। अगले पच्चीस साल भारत एट the rate hundred के अमृत काल में जो है प्रवेश करते हुए बजट में चार प्राथमिकताओं पर विकास पर जोर दिया गया है। पहला है पीएम गतिशक्ति, दूसरा है समेकित विकास, तीसरा है उत्पाद संवर्धन एवं निवेश, सनराइज अवसर, ऊर्जा संक्रमण और जलवायु कार्य, ठीक है। चौथा है निवेश को वित्तीय मदद। पीएम गतिशक्ति को बढ़ावा देने वाले सात कारक हैं, उसमें है सड़क, रेल मार्ग, हवाई मार्ग, विमानपत्तन, माल परिवहन, जल मार्ग और लॉजिस्टिक्स अवसंरचना। राष्ट्रीय राजमार्ग नेटवर्क में जो दो हज़ार बाईस तेईस में पच्चीस हज़ार किलोमीटर तक का विस्तार दिया जाएगा। राष्ट्रीय राजमार्ग नेटवर्क में जो है विस्तार के लिए बीस हज़ार करोड़ रुपए जुटाए जाएंगे। वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में चार स्थानों पर मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क बनाने के लिए पीपीपी प्रारूप के जरिए जो है संविदाएं प्रदान की जाएंगी। ये सारी चीज़ें जो है आज अर्थव्यवस्था दो हज़ार बाईस तेईस में कहा गया है। वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में देशी विश्व स्तरीय प्रौद्योगिकी और क्षमता वृद्धि कवच के तहत रेल मार्ग नेटवर्क में दो हज़ार किलोमीटर जोड़ा जाएगा। अगले तीन साल के दौरान चार सौ उत्कृष्ट वंदे भारत रेलगाड़ियों का निर्माण होगा। इसके बाद अब हम देखते हैं रुपया कहाँ कहाँ से आता है, ठीक है। मान लीजिए इसमें जो माना जाएगा वो एक रुपये के हिसाब से माना जाएगा। एक रुपये में जो है कौन कौन सी चीज़ कहाँ कहाँ से आता है। तो देखिए एक रुपये में निगम कर से जो है पंद्रह पैसे आता है, आय कर से जो है पंद्रह पैसे आता है, सीमा शुल्क से पाँच पैसा आता है, केंद्रीय उत्पाद शुल्क से सात पैसा आता है, उधार एवं अन्य देवताओं से पैंतीस पैसे आता है, देवताओं देवताओं से ऋण भिन्न पूंजी प्राप्तियों से दो पैसे आते हैं, कर भिन्न राजस्व से पाँच पैसे आता है, माल और सेवा कर से जो है सोलह पैसे आता है, केंद्रीय उत्पाद शुल्क से सात पैसे आता है। तो इस तरीके से इतनी, इतनी जगहों से इस तरीके से पैसा आता है। अब हम बात करें तो अगले तीन साल के दौरान जो है मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक के लिए सौ पीएम गतिशक्ति कार्गो टर्मिनल विकसित किया जाएगा। वर्ष दो हज़ार बाईस में साठ किलोमीटर लंबी आठ रोपवे परियोजनाओं के लिए संविदाएं प्रदान की जाएंगी। गेहूं और धान की खरीद के लिए 1.63 करोड़ किसानों को 2.37 लाख करोड़ रुपए का जो है सीधा भुगतान किया जा रहा है। इसके बाद देश भर में जो है <clears throat> रसायन मुक्त प्राकृतिक खेती को बढ़ावा दिया जाएगा। शुरू में गंगा नदी से सटे पाँच किलोमीटर की चौड़ाई तक के गलियारे वाले किसानों को जमीनों पर ध्यान दिया जाएगा। फसलों के आकलन, भूमि आकलन, भूमि रिकॉर्ड का डिजिटलीकरण, कीटनाशकों एवं पोषक तत्वों के छिड़काव के लिए किसान ड्रोन उपलब्ध कराया जाएगा। केन <clears throat> केन बेतवा लिंक परियोजना के कार्यान्वयन के लिए चौदह सौ करोड़ रुपए का परिव्यय किया जाएगा। केन बेतवा लिंक परियोजना से किसानों को नौ दशमलव जीरो आठ लाख हेक्टेयर जमीनों की सिंचाई की सुविधा मिलेगी, ठीक है। ये आपको पॉइंट ये याद रखना है। उद्यम, ई श्रम, एन सी एस और असीम पोर्टलों को आपस में जोड़ा जाएगा। कितने पोर्टलों को? तो उद्यम, ई श्रम, N C S, N C S और असीम पोर्टल, ये आपको याद रखना चाह रहा हूँ। इसमें से आप देख सकता है, ये ऑप्शन में दे सकता है कि इनमें से कौन सा पोर्टल जो है नहीं जोड़ा जा रहा है आपस में, तो उसमें से अब इसमें से तीन देगा, एक अलग दे देगा, तो आप लोग समझ, तो ये आपको चारों याद रखना है। एक सौ तीस लाख एम एस एम ई के इमरजेंसी क्रेडिट लिंक्ड गारंटी योजना के तहत जो अतिरिक्त कर्ज दिया गया। ई सी एल जी एस को जो है मार्च दो हज़ार तेईस तक बढ़ाया जाएगा। इसके बाद ई सी एल जी एस के तहत गारंटी कवर को पचास हज़ार करोड़ रुपए से बढ़ाकर कुल पाँच लाख करोड़ रुपए कर दिया जाएगा। ऑनलाइन प्रशिक्षण के जरिए नागरिकों की कुशलता बढ़ाने के लिए digital ecosystem for skilling and livelihood launch किया जाएगा, जिसको D D E H S S H stack e portal कहा, कहा जा रहा है, ठीक है।
ड्रोन शक्ति की ड्रोन शक्ति की सुविधा और सेवा के रूप में ड्रोन के लिए स्टार्टअप्स को बढ़ावा दिया जाएगा। पीएम ई विद्या की एक कक्षा और एक टीवी चैनल कार्यक्रम को 200 टीवी चैनलों पर दिखाया जाएगा। गुणवत्ता, मानसिक स्वास्थ्य और परामर्श देख रेख सेवाओं के लिए जो है राष्ट्रीय टेली मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम शुरू किया जाएगा। अब देखिए रुपया कहाँ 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 जाता है, किस किस योजना से, ठीक है। तो देखिए इसको हम देखते हैं एक नज़र में, तो यहाँ पर भी एक ही रुपये का लिया जाएगा। और <clears throat> इसमें देखिए तो केंद्रीय क्षेत्र की योजना में पंद्रह पैसे खर्च होता है, ब्याज अदायगी में बीस पैसे, रक्षा पे आठ पैसे जाता है, आर्थिक सहायता पे आठ पैसे जाता है, वित्त आयोग के जो है वित्त आयोग के और उसके अन्य अंतरण के लिए दस पैसे जाता है, करों एवं शुल्कों के राज्य शुल्कों में जो है राज्यों का हिस्सा सत्रह पैसे जाता है, पेंशन में जो है चार पैसे जाता है, अन्य व्यय पर नौ पैसे जाते हैं, केंद्रीय प्रायोजित योजनाओं पर नौ पैसे जाता है, ठीक है, केंद्रीय क्षेत्र की योजना पर पंद्रह पैसे जाता है। तो इस तरीके से ये सारे रुपये इतने टाइम में जाते हैं। अब कुछ बजट के सार इसमें दिए गए हैं, जिसमें वास्तविक आंकड़े, बजट का अनुमान और संशोधित अनुमान और बजट का अनुमान दो हज़ार बाईस तेईस में दिया गया है, ठीक है। तो राजस्व प्राप्तियों के बारे में दिया गया है। राजस्व प्राप्तियों में बजट अनुमान की बात करें तो इसमें जो दिया गया है वो है बाईस लाख चार हज़ार चार सौ बाईस, ठीक है, दो हज़ार बाईस तेईस में। वास्तविक आंकड़े की बात करें तो सोलह लाख तैंतीस हज़ार नौ सौ बीस था बजट अनुमान ये दो हज़ार बीस इक्कीस में, ठीक है। और दो हज़ार इक्कीस बाईस की बात करें तो संशोधित अनुमान में बीस लाख अठहत्तर हज़ार नौ सौ छत्तीस और बजट अनुमान में बाईस लाख चौरा चार हज़ार चार सौ बाईस था। तो ये कुछ आंकड़े हैं, इसको आप लोग देख लीजिएगा। <clears throat> अगला इसमें हम देख लेते हैं, तो देखिए यहाँ पर तेईस तेईस टेली मानसिक स्वास्थ्य केंद्रों का एक नेटवर्क स्थापित किया जाएगा। इसके नोडल सेंटर निम्नांश होगा और अंतर्राष्ट्रीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान बंगलुरु जो कि कर्नाटक में इसे प्रौद्योगिकी सहायता देगा। मिशन शक्ति, मिशन शक्ति, मिशन वात्सल्य, सक्षम आंगनबाड़ी और पोषण 2.0 के जरिए महिलाओं और बच्चों को एकीकृत लाभ प्रदान किए जाएंगे। हर घर नल से जो है जल के तहत वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में तीन दशमलव आठ करोड़ परिवारों को शामिल किए जाने के लिए साठ हज़ार करोड़ रुपए आवंटित किए गए, ठीक है। ये सारे आंकड़ा जो आज आपकी इस बार दो हज़ार बाईस तेईस के बजट में जो है पेश किया गया है। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत जो वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में अस्सी लाख घरों को पूरा करने के लिए अड़तालीस हज़ार करोड़ रुपए आवंटित किए गए। शत प्रतिशत डेढ़ लाख डाकघरों को जो है मुख्य बैंकिंग प्रणाली में शामिल किया जाएगा। अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक पचहत्तर जिलों में पचहत्तर डिजिटल बैंकिंग इकाइयां यानी कि डीबीयू स्थापित करेंगे। संशोधित अनुमान दो हज़ार इक्कीस बाईस में राजकोषीय घाटा बढ़कर सकल घरेलू उत्पाद का छः दशमलव नौ परसेंट हो गया है। बजट अनुमान दो हज़ार बाईस तेईस में राजकोषीय घाटा जो जीडीपी का छः दशमलव चार परसेंट रहने का अनुमान है। संशोधित अनुमान दो हज़ार इक्कीस बाईस में राजस्व घाटा घटकर सकल घरेलू उत्पाद का चार दशमलव सात परसेंट हो गया है। <clears throat> बजट अनुमान दो हज़ार बाईस तेईस में राजस्व घाटा जीडीपी का जो है तीन दशमलव आठ परसेंट रहने का अनुमान है। संशोधित अनुमान दो हज़ार इक्कीस बाईस में प्राथमिक घाटा बढ़कर सकल घरेलू उत्पाद का जो है तीन दशमलव तीन परसेंट हो गया है। अब ये दो हज़ार बाईस तेईस के पृथक अनुमान के अनुसार प्राथमिक घाटा जीडीपी का दो दशमलव आठ परसेंट रहने का अनुमान है। हम बात करेंगे वस्तु एवं सेवा कर के बारे में, तो इसके परिचय की बात करते हैं तो एक सौ एकवां संविधान संशोधन अधिनियम भारतीय अप्रत्यक्ष कर प्रणाली को सरल, मितव्ययी, कुशल, व्यवहारिक बनाने हेतु वस्तु एवं सेवा कर यानी कि जीएसटी का प्रावधान करता है, ठीक है। जीएसटी के बारे में देख लेते हैं टोटल। तो ये जो है एक जुलाई दो हज़ार सत्रह से जो है पूरे देश में वस्तु एवं सेवा कर प्रभावी हो गया। और जीएसटी किस प्रकार का कर है तो ये एक अप्रत्यक्ष कर है यानी कि इनडायरेक्ट टैक्स है, जिसने अपने पूर्ववर्ती अधिकांश अप्रत्यक्ष करों को प्रतिस्थापित कर एकल कर संरचना यानी कि अप्रत्यक्ष कर के संदर्भ में स्थापित किया है, ठीक है।
जीएसटी जो है पूरे देश में एक समान दर से लागू होने के कारण संपूर्ण भारत को एकीकृत साझा बाजार बनाने, स्वस्थ प्रतिस्पर्धाओं को बढ़ावा देने एवं उप, तथा उपभोक्ता एवं उत्पादकों जो के हितों का जो है भी संरक्षण करता है। आगे हम बात करते हैं तो जीएसटी विनिर्माता को लेकर उपभोक्ता तक वस्तुओं एवं सेवाओं की आपूर्ति पर एकल कर है। इसे प्रत्येक चरण में केवल मूल्यवर्धन पर ही लगाया जाता है। भारतीय संघीय ढांचे के दृष्टिगत जीएसटी के दो घटक हैं, केंद्रीय जीएसटी यानी कि सी एस सी जीएसटी कहा जाता है और राज्य जीएसटी जिसको एस जीएसटी कहा जाता है। और किसी राज्य क्षेत्र में लेन देन पर केंद्र और राज्य दोनों एक साथ मूल्य श्रृंखला पर जो है वस्तु एवं सेवा कर लगाते हैं। केंद्र सी जी एस टी लगाता और कर संग्रह करता है, जबकि राज्य एस जी एस टी लगाता और उसका संग्रहण करता है। इसके अतिरिक्त वस्तुओं एवं सेवाओं के अंतर्राज्यीय व्यापार पर जो है अनुच्छेद दो सौ उनहत्तर ए वन के तहत एकीकृत वस्तु एवं सेवा कर आई जी एस टी लगाया जाता है। ये सी जी एस टी एवं एस जी एस टी के योग के बराबर होता है। इसे केंद्र लगाता एवं संग्रहित करता है तथा केंद्र एवं राज्यों के मध्य वितरित किया जाता है। अब जीएसटी में शामिल करें कौन कौन सी हैं, तो केंद्रीय कर की बात करें तो देखिए केंद्रीय कर के अंतर्गत आता है केंद्रीय उत्पाद शुल्क, अतिरिक्त उत्पाद शुल्क, सेवा कर, अतिरिक्त सीमा शुल्क यानी कि काउंटर वेलिंग ड्यूटी और अतिरिक्त सीमा शुल्क आता है, विशेष और अधिभार एवं उपकर, ये सब केंद्रीय कर हैं जीएसटी के अंतर्गत। अब राज्य कर की बात करते हैं तो राज्य मूल्यवर्धन कर यानी कि वैट अथवा बिक्री कर, मनोरंजन कर जो कि स्थानीय निकायों द्वारा लागू करों को छोड़कर, केंद्रीय बिक्री कर केंद्र द्वारा जो है आरोपित एवं राज्य द्वारा संग्रहित होता है, चुंगी और प्रवेश कर, क्रय कर, विलासिता कर, ठीक है, लॉटरी एवं सट्टा एवं जुए पर कर, ये सारे जो है राज्य सरकार की कर होते हैं जो कि जीएसटी के तहत लिए जाते हैं। क्षतिपूर्ति की बात करते हैं तो एक सौ एकवें संविधान संशोधन अधिनियम की धारा 18 में जो है जीएसटी के लागू होने के कारण राज्यों को हुए राजस्व नुकसान की भरपाई के संदर्भ में प्रावधान भी दिया गया है। और इस प्रावधान के तहत जो है जीएसटी की वजह से हुए राजस्व नुकसान की क्षतिपूर्ति केंद्र को रा, राज्यों को जो है केंद्र द्वारा पाँच वर्ष तक दिया जाता है, ठीक है। तो ये भी है, अगर राज्य सरकारों का नुकसान होता है तो उसको जो है केंद्र सरकार पाँच वर्ष तक क्षतिपूर्ति देती है। क्षतिपूर्ति हेतु आधार जो है दो हज़ार पंद्रह सोलह है। अब जीएसटी परिषद की बात कर लेते हैं। देखिए एक सौ एकवां संविधान संशोधन अधिनियम के तहत संविधान में अनुच्छेद दो सौ उन्यासी ए जोड़कर वस्तु एवं सेवा कर परिषद यानी कि G S T C C goods and service tax council का गठन का प्रावधान किया गया है। और इस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय अधिनियम राष्ट्रपति अधिनियम के लागू होने की तिथि से साठ दिनों के भीतर आदेश द्वारा जो है वस्तु एवं सेवा कर परिषद का गठन करेंगे। इसी के अनुपालन में बारह सितंबर दो हज़ार सोलह को जीएसटी परिषद के गठन को जो है अधिसूचित कर दिया गया है। इसका सूची सचिवालय कहाँ तो नई दिल्ली में है। जीएसटी परिषद को जीएसटी पर निर्णय लेने का अधिकार जो सर्वाधिकार प्राप्त है। इसके बाद संरचना की बात कर लेते हैं तो अध्यक्ष कौन होता है तो केंद्रीय वित्त मंत्री होता है। उपाध्यक्ष की बात करें तो सदस्यों में से कोई सदस्यों में से ही कोई एक परिषद द्वारा विनिश्चित अवधि के लिए चुना जाता है। और सदस्यों की बात करें तो पहला होता है केंद्रीय राज्य मंत्री राजस्व या वित्त प्रभार का, और दूसरा होता है राज्य के वित्त या कर मंत्री या वह जिन्हें राज्य नामित करे, ठीक है। अब वस्तु एवं सेवा कर यानी कि जीएसटी की दरों के बारे में जान लेते हैं। तो वस्तु एवं सेवा कर परिषद द्वारा वस्तु एवं सेवाओं के पांच भागों में बांटकर अति अनिवार्य आवश्यकता की वस्तुओं और सेवाओं पर कर की छूट दी गई है। शेष वस्तु एवं सेवा वर्गों हेतु पाँच परसेंट, बारह परसेंट, अट्ठारह परसेंट और अट्ठाईस परसेंट तक कर लगाने का प्रावधान किया गया है, ठीक है। जीएसटी के अंतर्गत जो है चालीस लाख रुपए यानी कि पहले जो बीस लाख रुपए था अब चालीस लाख रुपए तक का वार्षिक कारोबार करने वाले छोटे व्यापारियों को जीएसटी के दायरे से बाहर रखा गया। चालीस लाख रुपए से अधिक तथा डेढ़ करोड़ रुपए से कम का जो है वार्षिक कारोबार करने वाले व्यापारियों अथवा उद्यमियों हेतु जो है कंपोजिशन स्कीम का प्रावधान है।
इसके बाद अब कुछ विविध चीज़ें हैं उसको जान लेते हैं। तो आर्थिक समृद्धि की माप के लिए जो है प्रति व्यक्ति आय को ही लिया जाता है। सर्वप्रथम दादा भाई नौरोजी ने राष्ट्रीय आय का आकलन अठारह सौ सड़सठ अड़सठ में किया था। यह भी पूछा गया क्वेश्चन है। केंद्रीय सांख्यिकी संगठन यानी कि एससीओ भारत की राष्ट्रीय आय की गणना करता है। प्रोफेसर राजकृष्ण ने हिंदू वृद्धि दर का प्रयोग किया था। जननांकिकीय संक्रमण की तीन चरणीय जो है विशेषताएं होती हैं प्रमुख रूप से। प्रथम चरण होता है जन्म दर उच्च होने पर मृत्यु दर भी उच्च बनी रहती है, और द्वितीय चरण जन्म दर उच्च होने के साथ मृत्यु दर में कमी आती है, और तृतीय अवस्था आती है कि निम्न दर, जन्म दर के साथ निम्न मृत्यु दर की अवस्था आती है, ठीक है। सकल राष्ट्रीय सुख को प्रगति का सूचक यह भूटान ने चुना है। किस देश के द्वारा चुना गया? तो भूटान द्वारा चुना गया। मानव विकास प्रतिवेदनों का प्रकाशन जो है राज्यों में सर्वप्रथम मध्य प्रदेश ने किया था। मानव विकास सूचकांक यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स यानी कि एचडीपी का प्रतिपादन जो है पाकिस्तानी अर्थशास्त्री महबूब उल हक द्वारा किया गया था। भारत की सकल राष्ट्रीय आय में जो है कृषि का हिस्सा निरंतर कम होता जा रहा है। इसके बाद भारत एक विकासशील अर्थव्यवस्था वाला भी देश है, ठीक है। बंद अर्थव्यवस्था यानी कि क्लोज economy में आयात निर्यात बंद होते हैं, ठीक है। तो ये था economy का सेक्शन क्वेश्चन जो कि देखा गया अर्थव्यवस्था से संबंधित जितना भी उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से और अभी तक जो है वर्तमान तक देखा गया, सारे के सारे डिस्कशन किया गया वन लाइनर में, ठीक है। तो वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। कमेंट करके आप अपना फीडबैक भी दे सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी का नेक्स्ट पार्ट लेकर, तब तक के लिए।